हेलो एवरीवन, आज की क्लास में स्वागत है। आज हम लोग इस चैप्टर का अब आखिरी लेक्चर कर रहा हूँ रिकॉर्ड, और इस चैप्टर के अंदर अब जो रह गया है वो ये रह गया है कि आईटीसी को कैसे यूटिलाइज करते हैं, Input Tax Credit को कैसे यूटिलाइज करते हैं। हम लोगों ने सेक्शन 16 जो पढ़ा था वो था eligibility and conditions of ITC, 17 पढ़ा अपोर्शनमेंट ऑफ आईटीसी और 18 पढ़ा आईटीसी इन स्पेशल सर्कमस्टांसेस, जहां पर हम कॉम्पोजिशन से रेगुलर स्कीम में जाते हैं या फिर हम रेगुलर से कॉम्पोजिशन में जाते हैं तो आईटीसी रिवर्स करना पड़ता है। तो अब जो हम बात करने जा रहे हैं ना वो आईटीसी का यूटिलाइजेशन है कि आईटीसी को कैसे यूज़ करना है। ना इसके बारे में वैसे तो मैंने पहले चैप्टर की शुरुआत में इंट्रोडक्शन के अंदर ही बहुत बहुत सारी बातें क्लियर कर दी थी, बट एक बारी और बहुत अच्छे से, क्योंकि यहाँ पे सीए और सीएमए के लिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन आना तय है और सीएस के लिए एमसीक्यूज क्वेश्चन आना तय है, मतलब आना ही आना है, ठीक है। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है 16, 17, 18 और एक ये section, section number 49 which is payment of tax. तो पेमेंट ऑफ टैक्स के अंदर मैं ये चीज़ दोबारा नहीं कराऊंगा, ठीक है। तो बच्चों कैसे हमें आउटपुट टैक्स पे करना होता है, अगर आपको याद आ रहा हो तो मैंने आपको ये बात तो बताई थी कि आउटपुट टैक्स को पे करने का क्या तरीका होता है, क्या सिस्टम होता है। बोलो, आउटपुट टैक्स जो आपकी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी होती है दोस्तों, आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी होती है, है ना, उसको पे करने का दो तरीके होते हैं। एक होता है Input Tax Credit. अगर आपके पास Input Tax Credit पड़ा हुआ है तो आप Input Tax Credit से पे कर दो, या फिर आप बाय कैश डिपॉजिट करा दो पेमेंट। समझ में आ गया? बाय कैश जब मैं कहता हूँ ना बाय कैश, इसका मतलब सिर्फ कैश का मतलब रॉ कैश की बात नहीं हो रही है, बाय चेक भी हो सकता है, बाय ऑनलाइन पेमेंट भी हो सकता है, ये सब। तो आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी यानी हमारा आउटपुट टैक्स रजिस्टर, जो हमारा, जो लाइबिलिटी रजिस्टर है, और एक अगर आप लोगों ने याद हो तो एक इलेक्ट्रॉनिक लाइबिलिटी रजिस्टर होता था जो मैंने आपको दिखाया था, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर होता है और एक होता है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर। बहुत सिंपल सा लॉजिक है दोस्तों कि अगर दस हज़ार रुपये की लाइबिलिटी है और मुझे मेरे पास छः हज़ार रुपये का क्रेडिट पड़ा है, तो क्या मैं गवर्नमेंट को दस हज़ार रुपये पूरे दे दूं या मैं छः हज़ार पहले यूटिलाइज कर लूं, क्योंकि छः हज़ार एक तरह से मैंने दिए हुए हैं। तो मैं क्या करूंगा, छः हज़ार को पहले यूटिलाइज करूंगा, ये छः हज़ार यूज़ करने के बाद बच जाएंगे लाइबिलिटी में चार हज़ार, तो मैं कैश में जमा करवाऊंगा। Electronic cash ledger is just like Paytm, जैसे पेटीएम में आपकी वॉलेट होती है ना, वॉलेट, पेटीएम वॉलेट होता है ना, वैसे ही आप जैसे ही पैसा डिपॉजिट कराते हो यूपीआई से, ऑनलाइन पेमेंट जैसे भी, तो आप का इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर बढ़ जाता है और वो हमेशा वहाँ पे डिस्प्ले करेगा जब तक आप उसको यूज़ नहीं करते हो। यूज़ कैसे करोगे, जैसे आपने चार हज़ार रुपये डिपॉजिट कराए तो चार हज़ार रुपये एडजस्ट हो गए, तो लाइबिलिटी भी जीरो, क्रेडिट लेजर भी जीरो, कैश लेजर भी जीरो। अगर पाँच हज़ार डिपॉजिट कराए होते तो चार हज़ार एडजस्ट करके हज़ार रुपये बच जाते और वो आगे कभी काम आ जाता। समझ में आती है बात? हाँ, इस पर कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, बट आपका लाइबिलिटी कैश लेजर में पैसे पड़े रहेंगे। It's just like Paytm, जैसे पेटीएम में भी कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता दोस्तों।
तो ये आउटपुट टैक्स लायबिलिटी हम उसी की बात कर रहे हैं। और अगर आपको याद हो ये बात कि हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जो Input Tax Credit होता है, है ना, जो Input Tax Credit होता है उसकी यूटिलाइजेशन कैसे होती है, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। मैं एक बारी फिर से बोलता, बता रहा हूं। हम लोगों ने डिस्कस किया था कि दोस्तों सीजीएसटी का जो क्रेडिट होता है ना, वो सीजीएसटी या फिर आईजीएसटी के साथ सेट ऑफ कर सकते हो। एसजीएसटी का अगर क्रेडिट है तो आप एसजीएसटी या फिर आईजीएसटी के साथ सेट ऑफ कर सकते हो। यूटीजीएसटी का क्रेडिट है तो आप यूटीजीएसटी या फिर आईजीएसटी के साथ एडजस्ट कर सकते हो। और जो आईजीएसटी का क्रेडिट है, मतलब परचेज पर आपने आईजीएसटी दिया हुआ है और आपके पास क्रेडिट पड़ा हुआ है, तो वो आप सेट ऑफ कर सकते हो आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और यूटीजीएसटी। ये बात मैंने, अ, जो मुझे याद है, मैंने पहली या दूसरी वीडियो के अंदर भी डाला था, ठीक है। मेरी जो इंट्रोडक्शन थी Indirect Tax की, उसके अंदर भी मैंने ये बात बताई थी। Now everyone, पढ़ते हैं इसके अंदर क्या लिखा है, ठीक है। Section 49(5, the amount of input tax credit available in the electronic credit ledger of the registered person on account of integrated tax यानी IGST shall be first utilized towards the payment of integrated tax, ये बात हमें पता है। And the amount remaining if any, जो अमाउंट बच जाए आईजीएसटी के credit, that may be utilized towards the payment of central tax and state tax as the case may be, union territory tax in that order. मतलब आप अपनी मर्जी से इसको सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स के साथ एडजस्ट कर सकते हो, और अगर स्टेट नहीं है यूटी है तो यूटी टैक्स के साथ एडजस्ट कर सकते हो, जिस मर्जी ऑर्डर में एडजस्ट कर सकते हो, मतलब जिस मर्जी, अ, अमाउंट के अंदर सेट ऑफ कर सकते हो, अ, इसमें कोई वो नहीं है। हाँ, पहले सीजीएसटी की बात हो रही है, पहले ऑब्वियसली आईजीएसटी की बात हो रही है। If any may be utilise towards the payment of central tax, state tax और या फिर यूटीजीएसटी। समझ में आ गई बात? ये बात तो हो गई। The central tax shall be first utilise towards the payment of central tax and the amount remaining if any that may be utilise towards the payment of integrated tax. तो बेसिकली कि जब मैं इंटीग्रेटेड टैक्स की बात करता हूं तो उन्होंने बोला आईजीएसटी के लिए पहले तो आईजीएसटी के साथ सेट ऑफ करना है, जो बच जाए उसके बाद आप सेंट्रल, स्टेट या फिर यूटी टैक्स के साथ एडजस्ट कर सकते हो इन that order, मतलब इस ऑर्डर के अंदर, ठीक है। और अगर हम बात करें सेंट्रल टैक्स की यानी सीजीएसटी की, तो सीजीएसटी का क्रेडिट पहले सीजीएसटी के साथ एडजस्ट करेंगे और फिर आईजीएसटी के साथ एडजस्ट करेंगे। सिमिलरली स्टेट टैक्स यानी SGST shall be first utilise toward the payment of state tax and the amount remaining if any utilise toward the payment of integrated tax. Now, provided that input tax credit on account of state tax shall be utilized towards the payment of IGST only when the balance of input tax credit on account of central tax is not available for the payment of integrated tax. क्या बोलता है, ध्यान से इस वाले पॉइंट को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। Provided that the ITC on account of state tax यानी एसजीएसटी के क्रेडिट की बात कर रहा है, shall be utilized towards the payment of shall be on account of SGST shall be utilized towards the payment of integrated tax only when the balance of input tax credit on account of central tax is not available. यानी मान लो सीजीएसटी का क्रेडिट भी पड़ा हुआ है दोस्तों और एसजीएसटी का क्रेडिट भी पड़ा हुआ है। कह रहा है एसजीएसटी के क्रेडिट का पहले तो हमने एसजीएसटी के साथ एडजस्ट करना है और उसके बाद आईजीएसटी के साथ, ये बात हमें पता है। ठीक उसी तरीके से पहले सीजीएसटी को सीजीएसटी के साथ एडजस्ट करना है और फिर आईजीएसटी के साथ, ये भी हमें पता है। बट जब हम एसजीएसटी को एसजीएसटी के साथ करने के बाद अगर अभी भी मान लो बैलेंस बच रहा है, मान लो एसजीएसटी का क्रेडिट है सौ रुपये और एसजीएसटी का ये जो आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी है वो है अस्सी रुपये, अभी भी बीस रुपये बच रहा है, बच रहा है ना, ये जीरो हो गया, अभी भी ये बीस रुपये बच रहा है। अब ये बीस रुपये मैं आईजीएसटी की लाइबिलिटी के साथ सेट ऑफ करूंगा, बट इस बात का आपको ध्यान रखना है कि पहले आईजीएसटी की लाइबिलिटी सीजीएसटी के साथ ही सेट ऑफ होगी। देखो बहुत सिंपल सी बात है, आईजीएसटी भी एक सेंट्रल गवर्नमेंट लॉ है, सीजीएसटी भी एक सेंट्रल गवर्नमेंट लॉ है। तो गवर्नमेंट कहता है कि पहले आईजीएसटी का सीजीएसटी के साथ एडजस्टमेंट करना, इसीलिए जो एसजीएसटी का क्रेडिट है वो जो बीस रुपये बच जाएगा वो आईजीएसटी के साथ सेट ऑफ करने से पहले ये जरूर चेक करना है कि कहीं सीजीएसटी का क्रेडिट बचा तो नहीं है, क्योंकि अगर सीजीएसटी का क्रेडिट मान लो दो सौ रुपये था और सीजीएसटी का जो आउटपुट था वो एक सौ पचास रुपये था, तो इसके साथ एडजस्ट करने के बाद पचास रुपये का क्रेडिट बच गया, और मान लो आईजीएसटी की जो लाइबिलिटी है वो सिर्फ तीस रुपये है, और जब आईजीएसटी की लाइबिलिटी तीस रुपये है तो आपके दिमाग में सर एसजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी के साथ सेट ऑफ करूं या सीजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी के साथ सेट ऑफ करूं? तो लॉ कहता है पहले सीजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी के सेट ऑफ करके काम खत्म कर दो। ठीक है जी, तो अब यहाँ पे पचास, ये तीस रुपए की लाइबिलिटी थी, ये खत्म हो गई, पचास के बाद भी ये सीजीएसटी का क्रेडिट अभी भी बीस रुपए रह गया। So provided that input tax credit on account of state tax shall be utilized toward the payment of integrated tax only when the balance of input tax credit on account of central tax is not available for the payment of integrated tax. तो यानी सेंट्रल टैक्स का क्रेडिट नहीं पड़ा तो जो है आप एसजीएसटी का क्रेडिट इंटीग्रेटेड टैक्स के साथ एडजस्ट कर सकते हो। The UT tax shall be first utilized toward the payment of UT tax, यानी यूनियन टेरिटरी के यूटी जीएसटी, यूटी जीएसटी के साथ पहले एडजस्ट होगा, उसके बाद जो बचेगा वो आईजीएसटी के साथ एडजस्ट होगा। ये बात भी सही है। आगे बट वही बात फिर से लिखेगा कि provided that that input tax credit on account of UT GST shall be utilized toward the payment of integrated tax only where the balance of the ITC on account of central tax is not, uh, available for the payment of integrated tax. मतलब पहले सेंट्रल टैक्स का आपको सेटलमेंट कर देना है आईजीएसटी के साथ अगर बचा है तो, और अगर सेंट्रल टैक्स बचा हुआ है तो आप पहले यूटीजीएसटी का क्रेडिट, uh, आईजीएसटी के साथ सेट ऑफ नहीं कर सकते हो। मेरी बात समझ रहे हो? अगेन वही बात है, यूटीजीएसटी का क्रेडिट आप बिल्कुल लास्ट में सेट ऑफ करोगे, पहले आप सेंट्रल वाले क्रेडिट को खत्म करोगे।
Is that clear? तो आपको करना ही क्या है, आपको जब भी कोई क्वेश्चन करना है, जब भी कोई ऐसा कोई, अ, केस आ जाए आपके सामने, आपको हमेशा याद रखना है पहले आईजीएसटी के क्रेडिट को सेटल करना है, इसको खत्म करना है पहले आईजीएसटी क्रेडिट को, फिर सीजीएसटी के क्रेडिट को सेटल करना है। सेटल मतलब खत्म करना है, पहले खत्म करना है इनको, फिर एसजीएसटी और यूटीजीएसटी, फिर इन दोनों में से कोई भी पहले कर लो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। समझ में आ गई बात? तो जो आपकी सेटलमेंट की प्रायोरिटी होगी वो इस तरीके से होगी, priority 1, priority 2, priority 3। Is that clear? तो मेरे ख्याल से आपको ये बात हो गई होगी clear. So the central tax shall not be utilise towards the payment of state tax, ये आप लोग जानते हो। सेंट्रल जो सीजीएसटी है वो एसजीएसटी के साथ सेट ऑफ नहीं हो सकता या यूटीजीएसटी के साथ सेट ऑफ नहीं हो सकता, ये बात ऑब्वियसली है, ठीक है, क्योंकि इनका आपस में ऑब्वियसली कोई एडजस्टमेंट पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। अगर ये चीज़ पॉसिबल होती ना दोस्तों तो ये जीएसटी आता ही नहीं, ठीक है, क्योंकि वैट जो है और सर्विस टैक्स है, अगर पहले ही एडजस्ट हो रहे होते तो वैट और सर्विस टैक्स भी एडजस्ट हो रहे होते, है ना, कभी हुआ ही नहीं। The state tax और union territory tax shall not be utilized towards the payment of central tax. Obviously, जब सीजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी या यूटीजीएसटी के साथ सेट ऑफ नहीं हो सकता, सिमिलरली एसजीएसटी का क्रेडिट या यूटीजीएसटी का क्रेडिट आप सीजीएसटी के साथ एडजस्ट नहीं कर सकते। ओके सर, ये कानून तो बहुत ही आसान है, मज़ेदार है, सिंपल है, ठीक है। तो बस आपने अभी तक ये सीखा कि ये तो हो गई क्रेडिट सेटलमेंट, बट जब हम क्रेडिट की सेटलमेंट की प्रायोरिटी की बात करेंगे, आप लोग लिखोगे प्लीज प्रायोरिटी सेटलमेंट, प्रायोरिटी सबसे पहले आपको आईजीएसटी के क्रेडिट सेट ऑफ करने हैं सबसे पहले, फिर इसके बाद आपको सीजीएसटी के क्रेडिट सेट ऑफ करने हैं। सीजीएसटी के क्रेडिट सेट ऑफ करने से पहले आप एसजीएसटी में नहीं जा सकते, ये बात आपको हमेशा याद रखनी है। एसजीएसटी और फिर उसके बाद यूटीजीएसटी। समझ में आ गई बात? चलो सेक्शन 49 ए क्या कहता है? कहता है utilization of input tax credit subject to certain conditions notwithstanding anything contained in section 49, the input tax credit on account of central tax, state tax, UT tax shall be utilized towards the payment of integrated tax, central tax, state tax और UT tax as the case may be, only after input tax credit available on account of integrated tax has been first utilized towards the such payment. देखो बहुत सिंपल सी बात है, इन्होंने ये बात क्लियर कर दी यहाँ पर सेक्शन 49 ए के अंदर कि जो अगर ITC on central tax, state tax या यूटी टैक्स शैल बी यूटिलाइज्ड, मतलब उसको हम लोग ज़रूर इंटीग्रेटेड टैक्स के साथ सेट ऑफ कर सकते हैं, सेंट्रल टैक्स के साथ सेट ऑफ कर सकते हैं, स्टेट के साथ कर सकते हैं, यूटी के साथ कर सकते हैं, मतलब हम सेटलमेंट कर सकते हैं एज the case में भी। मतलब ऑब्वियसली सीजीएसटी की जब मैं बात कर रहा हूँ तो सीजीएसटी, सीजीएसटी या आईजीएसटी के साथ, एसजीएसटी, एसजीएसटी या आईजीएसटी के साथ, यूटीजीएसटी, यूटीजीएसटी या आईजीएसटी के साथ, है ना। Only after the ITC available on account of integrated tax has been first utilized. तो मैंने आपको बताया ही था कि पहली प्रायोरिटी आईजीएसटी के क्रेडिट को देनी है, तो यही बात उन्होंने भी बोल दी। तो यहाँ पे मैंने ये वाली बात तो ऑलरेडी बोल दी है, सेक्शन 49 ए वाली बोल दी ना, ये सेक्शन 49 ए वाली। Okay sir.
49 बी क्या कहता है? Order of utilization of ITC. क्या है? Notwithstanding anything contained in this chapter, subject to the provisions of clause E and F of subsection 5 of section 49, the government may on the recommendation of the council prescribe the order and manner of the utilization of the input tax credit on account of integrated cent-, integrated tax, central tax, state tax या UT tax as the case may be towards the payment of any such tax. मतलब government may on the recommendation of council rules बना सकती है related to order of settling off, कि कौन पहले एक ऑर्डर सेटल किसको किससे पहले करना है, है ना, और उसके लिए गवर्नमेंट ने रूल बनाए दोस्तों, गवर्नमेंट ने उसके लिए रूल बनाए। तो सेक्शन 49 बी में ना रूल बनाने की पावर दे दी है सेंट्रल गवर्नमेंट को on the recommendation of GST council, और वो पावर से रूल 88 ए बना लिया दोस्तों। ये देखो order for utilization of ITC. अब इसमें क्या लिखा है, कहता है ITC on account of integrated tax shall first be utilized towards the payment of integrated tax and the amount remaining if any may be utilized toward the payment of central tax, state tax, UT tax as the case may be in any order. तो ये बात क्लैरिफाई हो चुकी है दोस्तों कि पहले आईजीएसटी का आईजीएसटी का सेट ऑफ करना है, उसके बाद जो बैलेंस बच जाएगा वो आप सीजीएसटी के साथ करो, एसजीएसटी के साथ करो, यूटीजीएसटी के साथ करो, किसी के साथ भी करो, जो मर्जी करो, हम नहीं कुछ कहेंगे। पहले आईजीएसटी का आईजीएसटी का कर दो, फिर उसके बाद जो बचे वो जैसे मर्जी कर दो in any order. Provided that ITC on account of central tax, state tax, UT tax shall be first shall be utilized towards the payment of integrated tax, central tax, state tax or UT tax as the case may be, only after the input tax credit on account of ITC or on IGST has been fully utilized. ये भी हम लोगों ने पढ़ लिया। तो बेसिकली ये दोनों बातें, ये तो सेक्शन 49 ए वाली बात ही हो गई है ना, ये तो सेक्शन 49 ए वाली बात दोबारा लिख दी इन्होंने। ये ऑर्डर समझ में आ गया कि आईजीएसटी का क्रेडिट पहले आईजीएसटी के साथ जाएगा, फिर जो बैलेंस बच जाएगा वो सीजीएसटी, एसजीएसटी और यूटीजीएसटी के साथ किसी भी ऑर्डर में सेट ऑफ हो सकता है, जरूरी नहीं है इसके बाद सीजीएसटी ही आएगा, इसके बाद एसजीएसटी के साथ भी सेट ऑफ कर सकते हो। Is that clear? तो अब इसकी एनालिसिस करते हैं दोस्तों। एनालिसिस मैं फटाफट रीडिंग कर दूंगा क्योंकि मेरे ख्याल से लॉ आपको क्लियर हो गया। ITC is credited to a registered person electronic credit ledger. हम लोग जानते हैं taxable person is entitled to the ITC of CGST, SGST, UTGST and IGST depending upon the nature of supplies received by him. Okay, वो तो हमें पता है कि नेचर ऑफ सप्लाई के बेसिस पर ही डिपेंड करेगा ना कि आईजीएसटी है, सीजीएसटी, एसजीएसटी है, यूटीजीएसटी है। The person may use the ITC to pay his output tax liability. As we know that Indian GST is a dual GST, we know that, wherein two taxes CGST and SGST, UTGST are levied concurrently on a supply transaction, while the CGST revenues accrues to central government, SGST and UTGST revenues accrues to respective state government या UT respectively. Hence, ITC of CGST, SGST, UTGST is not interchangeable and thus cross utilization of CGST, SGST is not permissible. IGST is a transitory tax. IGST paid by the taxpayer initially goes to central clearing authority. मैंने आपको एक बात पहले भी बताई थी कि आईजीएसटी की पहले तो सेंट्रल गवर्नमेंट उठा लेती है, इसको कलेक्ट कर लेती है, and ITC of IGST can be utilized on the payment of CGST or SGST, UTGST. Thus, cross utilization of IGST and CGST, SGST, UTGST is permissible.
Flexibility has been provided to taxpayer to utilize ITC of IGST for the payment of CGST, मतलब एक क्रॉस यूटिलाइजेशन अलाउड है, and SGST UTGST in any proportion in any order. If ITC of IGST is used for the payment of SGST UTGST, corresponding debit card credit, debit or credit is made to the respective state government or UT. ठीक है यार, ये वही बातें लिखी हुई हैं जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, कुछ स्पेशल नहीं है। आओ जरा इस टेबल की तरफ देखते हैं, इस टेबल की तरफ देखते हैं, जो लॉ पढ़ लिया ना हमने, टेबल की तरफ देखते हैं। आईजीएसटी का आईटीसी, आईजीएसटी की लाइबिलिटी का सेटअप होगा, फिर उसके बाद क्या लिखा है सीजीएसटी, और ये क्या लिखा है SGST UTGST in any order in any proportion. ये वही बात है जो हमने ऊपर पढ़ रहे थे, उसी को इन्होंने यहाँ पर टेबल में एनालाइज किया, यहाँ पे इस बात समझ में आ गई होगी। थर्ड पॉइंट में देखो क्या लिखा है यहाँ पर, थर्ड क्या लिखा है, ITC of IGST to be exhausted mandatorily, credit नहीं बचा होना चाहिए भाई आईजीएसटी का, वो पहले सेट ऑफ करना है, ठीक है सर। सीजीएसटी का जो क्रेडिट है फिर दूसरे नंबर पे है, देखो पहला नंबर पे आईजीएसटी का क्रेडिट, दूसरे नंबर पे सीजीएसटी का क्रेडिट, फिर सीजीएसटी का जो क्रेडिट है वो आईजीएसटी का सेट ऑफ कर दो, और फिर जो बच जाए, सॉरी सीजीएसटी का क्रेडिट पहले सीजीएसटी का सेट ऑफ कर दो फोर नंबर, और फिर फाइव के साथ एडजस्ट करो, ठीक है सर। फिर इसके बाद बात करते हैं एसजीएसटी क्रेडिट या यूटीजीएसटी क्रेडिट, पहले आप किसका सेट ऑफ करो, एसजीएसटी यूटीजीएसटी के साथ, और आईजीएसटी के साथ आप, आपको तब करना है जब only after ITC of CGST has been utilised fully, मतलब सीजीएसटी का क्रेडिट पहले तो आईजीएसटी के खत्म करना है, उसके बाद एसजीएसटी वाला बंदा जो आईटीसी है उसका, वो आप आईजीएसटी के साथ एडजस्ट कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते। The numerals given above can be further explained in the following manner. आप लोग जानते हैं, अब मैं बार बार वही चीज़ को दस बार पढ़ के ना बोर हो जाता है इंसान, है ना। तो मेरे ख्याल से आपको कहानी समझ में आ गई है, बस यही कहानी है। अब हम कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं दोस्तों, आ जाओ एग्जाम्पल देखते हैं। पहले तो ये वाला एग्जाम्पल देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस मैं और करवाऊंगा। बच्चे चाहते हैं कि हमें सर एक, एक, एक अच्छे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा दो आईटीसी के, तो मैं एक अच्छे से प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ आज। कह रहे हैं amount of ITC available and output tax liability under different tax heads, आपके पास ये हेड्स वाइज दे दिया है, आपको बताना है कि कितना आपका जीएसटी लाइबिलिटी बनती है। तो मैंने आंसर ऑलरेडी दे दिया है, बट इस आंसर का फॉर्मेट, इसकी प्रेजेंटेशन कैसे होगी वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और सीएस वाले स्टूडेंट सीधा डायरेक्ट आंसर निकालेंगे, आप लोग जानते हैं करना कैसे है और मेरे हिसाब से आंसर आ भी गया होगा, तो प्लीज़ आप लोग डायरेक्ट आंसर निकालो, ठीक है। और जो सी ए सी एम ए वाले स्टूडेंट्स हैं वो लोग साथ में पूरा का पूरा उसको सॉल्व करेंगे और उसके बाद इसका आंसर निकालेंगे। आ जाओ ज़रा देखते हैं इसकी प्रेजेंटेशन कैसे होगी दोस्तों। नाउ देखो, presentation can vary depending upon person to person, हर एक पर्सन का अपना ही तरीका होता है दिखाने का, ठीक है। मैं यहाँ पर अगर निकालने जा रहा हूँ कि आ, कितनी जीएसटी लाइबिलिटी है कितना, तो आप लोग हेडिंग लिखेंगे calculation of, calculation of input tax credit and GST liability, ठीक है, अगर कुछ बचा है तो।
तो भाई सबसे पहले आप क्या करो, आपको पता है कि क्रेडिट की यूटिलाइजेशन करनी है, तो यहाँ पर तो लिख लो Input Tax Credit. क्या लिख लो यहाँ पर? Input Tax Credit, ठीक है। यहाँ पर लिख लो आउटपुट टैक्स, ये आउटपुट टैक्स के कॉलम आ जाएगा, आउटपुट टैक्स, ठीक है, जिसमें पहला कॉलम आ जाएगा सीजीएसटी का, फिर आप कॉलम लिख सकते हो एसजीएसटी का, फिर अगर, अ, एसजीएसटी और यूटीजीएसटी मेरे ख्याल से है नहीं, और फिर लिख सकते हो आईजीएसटी का। तो मैंने एक एक टेबल सा बना दिया है छोटा सा। अब मेरे पास सबसे पहले इंफॉर्मेशन आप लोग जानते हैं, सबसे पहले क्रेडिट कौन सा ख़त्म करना है, आईजीएसटी का। तो पहले तो आईजीएसटी के क्रेडिट के मैं, मैं पूरा फोकस करूंगा कि ये ख़त्म हो जाए। और आईजीएसटी का जो क्रेडिट है वो कितना अमाउंट है, यहाँ पर मैंने एक अमाउंट का कॉलम नहीं बनाया आईजीएसटी क्रेडिट का, वो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कितना है, थर्टीन हंड्रेड रुपीज़। आईजीएसटी का क्रेडिट थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ है। अब आईजीएसटी का क्रेडिट आउटपुट टैक्स के साथ कैसे सेटल होगा और कौन से अमाउंट के साथ सेट ऑफ होगा, तो तेरह सौ रुपये को मैं कैसे सेट ऑफ करूं, ध्यान से देखो। पहले तो आईजीएसटी के आउटपुट टैक्स लायबिलिटी के साथ सेट ऑफ कर दो, जो कि एक हज़ार रुपये है। आईजीएसटी का क्रेडिट सेट ऑफ कर दिया मैंने हज़ार रुपये के साथ, तो ये हो गया ख़त्म। अब रह गया मेरे पास क्या, एक रह गया तरफ सीजीएसटी की पेमेंट और एक तरफ रह गई एसजीएसटी की पेमेंट। अब मेरे को पता है कि आईजीएसटी का credit can be set off with CGST, SGST, UTGST भी, ठीक है, और वो आप किसी भी प्रोपोर्शन में उसको सेट ऑफ कर सकते हो, ठीक है। अब जब यहाँ पर किसी भी op-, किसी भी प्रोपोर्शन में सेट ऑफ कर सकते हो, इसका मतलब है आप चाहो तो आईजीएसटी का जो बैलेंस क्रेडिट बचा हुआ है वो आप सीजीएसटी के साथ भी सेट ऑफ कर सकते थे, और अगर आप चाहो तो आईजीएसटी का बैलेंस क्रेडिट जो बचा हुआ है वो आप एसजीएसटी के साथ भी सेट ऑफ कर सकते थे, मर्जी आपकी है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बैलेंस क्रेडिट, ठीक है। अगर मैं ये कह दूँ ये हज़ार रुपये मैंने सेट ऑफ कर दिए हैं, ये हज़ार रुपये यहाँ पे सेट ऑफ हो गए हैं, तीन सौ रुपये का जो बैलेंस क्रेडिट है वो मैं कैसे सेट ऑफ कर रहा हूँ, आओ देखते हैं मेरे पास क्या आउटपुट पड़ा हुआ है। देखो सीजीएसटी को सीजीएसटी का एडजस्ट करोगे तो सौ रुपये यहाँ पे सीजीएसटी में बच जाएंगे, बताओ हाँ या ना। तो सौ रुपये सीजीएसटी में बच जाएंगे, तो पहले तो आपको सीजीएसटी की आउटपुट टैक्स लायबिलिटी के साथ सौ रुपये एडजस्ट कर देने चाहिए, ठीक है। और बचा हुआ अमाउंट किसके साथ एडजस्ट कर देंगे, दो सौ रुपये एसजीएसटी के साथ, जो कि कर सकते हैं, क्योंकि एसजीएसटी की लायबिलिटी अगर हम लोग देखें तो एसजीएसटी की लायबिलिटी तीन सौ है, ठीक है। तो मैं एसजीएसटी की लायबिलिटी के साथ इसको सेट ऑफ कर सकता हूँ।
अब मैंने आईजीएसटी का क्रेडिट पहले ख़त्म करना है, ये तो वादा रहा, गवर्नमेंट ने बोला था कि एसजीएसटी पहले आईजीएसटी का क्रेडिट ख़त्म होगा। तो जैसे ही मैंने ये ख़त्म कर दिया तो मेरे पास अब जो है मैं इस तरीके से इसको सेट ऑफ कर दूंगा। यहाँ लिख दूंगा थर्टीन हंड्रेड, यहाँ लिख दूंगा सौ रुपये, यहाँ लिख दूंगा दो सौ रुपये और यहाँ लिख दूंगा एक हज़ार रुपये। अब मैं बात करूँगा कौन से क्रेडिट की, सीजीएसटी क्रेडिट की। और अगर मैं सीजीएसटी क्रेडिट की बात करूँ तो सीजीएसटी का क्रेडिट पड़ा हुआ था दो सौ रुपये का, और वो जो दो सौ रुपये का क्रेडिट बचा हुआ था वो मैं दो सौ रुपये सीजीएसटी लाइबिलिटी के साथ सेट ऑफ कर दूंगा। एसजीएसटी कुछ है नहीं, आईजीएसटी के साथ आप कुछ कर नहीं सकते, तो भैया सीजीएसटी का क्रेडिट भी हो गया ख़त्म। सीजीएसटी का क्रेडिट कैसे ख़त्म हुआ? सीजीएसटी का क्रेडिट ख़त्म हो गया, यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा दो सौ रुपये और यहाँ पे भी आ गया दो सौ रुपये, सीजीएसटी का क्रेडिट ख़त्म। ठीक उसी तरीके से अब मैं बात करूंगा एसजीएसटी क्रेडिट की। एसजीएसटी क्रेडिट कितना रुपये है? एसजीएसटी का क्रेडिट है तीन सौ रुपये का, नहीं सॉरी दो सौ रुपये का। अब दो सौ रुपये का था, सौ दो सौ रुपये आपने एसजीएसटी का सेट ऑफ कर दिया था। क्या एडजस्ट किया था? एसजीएसटी का क्रेडिट आउटपुट टैक्स कितना था? तीन सौ। तीन सौ में से दो सौ आपने एडजस्ट कर दिया एसजीएसटी का, तो बचा कितना? सौ रुपये ही बचा। तो आप एसजीएसटी का सिर्फ सौ ही एडजस्ट कर सकते हो। आईजीएसटी क्रेडिट कुछ बचा नहीं है, सीजीएसटी के साथ आप कर नहीं सकते। तो बेसिकली ध्यान से देखा जाए तो एसजीएसटी में मेरे पास आंसर क्या बच गया? बैलेंस क्रेडिट कितना बच गया? सौ रुपये। तो मेरे पास कौन सा क्रेडिट बचा है भाई? ये एसजीएसटी का क्रेडिट बचा है, बाकी सारे तो सेटल ऑफ हो गए हैं। अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर कोई सेटल ऑफ नहीं हो रहा, यहाँ पर सेटल ऑफ नहीं हो रहा। दो सौ का सौ के साथ एडजस्टमेंट होने के बाद अब सिर्फ बैलेंस यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो हो गया है, यहाँ पर कोई बैलेंस नहीं बच रहा, यहाँ पर भी कोई बैलेंस नहीं बच रहा। तो आपका फाइनली आंसर जो होगा वो क्रेडिट रह जाएगा सौ रुपये का। Is that clear? ठीक है, तो मतलब आपको ज़रूरी नहीं है कि टेबल में ही दिखाना है, आप एक नॉर्मल तरीके से भी प्रेजेंटेशन दे सकते हो, जो कि बहुत सिंपल तरीके से। अच्छा, अब दूसरा अगर आप देखो, पहला आंसर मेरा एसजीएसटी का क्रेडिट सौ रुपये का आ गया, ठीक है, ये पहला ऑप्शन है। ऑप्शन थ्री भी हो सकता था, ऑप्शन फोर भी हो सकता था, क्योंकि गवर्नमेंट ने बोला in any order you can adjust IGST credit after utilization of IGST. When you utilize the IGST credit with CGST SGST, तो आप उसको किसी भी ऑर्डर में किसी भी प्रपोर्शन में एडजस्ट कर सकते हो। याद आ रहा है? तो आप किसी भी ऑप्शन में, कोई और भी ऑप्शन भी बन सकता था। अब दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है कि अगर मैं, ये तो मेरा ऑप्शन वन हो गया, ठीक है, ऑप्शन वन हो गया, मतलब अगर मैं आंसर के हिसाब से देखूं तो ये ऑप्शन टू है। अगर मैं अब दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है, दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है, इसी चीज़ में मैं यहीं पे समझा देता हूँ, आप लोग ऑप्शन वन बनाओ, ठीक है। उसके अंदर क्या कर सकते हो कि ये जो दो सौ रुपये का, जो तीन सौ रुपये का क्रेडिट था ना, वो आप दो सौ रुपये सी जी एस टी के साथ एडजस्ट कर लो, सौ रुपये एस जी एस टी के साथ कर लो। अगर ऐसा होता तो क्रेडिट जो था ना वो सी जी एस टी का बच जाता। मेरा ऑप्शन वन में आंसर क्या होता, सी जी एस टी का क्रेडिट बच जाता सौ रुपये, दोनों में से किसी एक का क्रेडिट बच जाता सौ रुपये। तीसरा ऑप्शन क्या हो सकता था? तीसरा ऑप्शन ये भी हो सकता था कि मैंने जो बैलेंस क्रेडिट है तीन सौ रुपये, वो मैंने डेढ़ सौ सी जी एस टी में से एडजस्ट कर दिया, डेढ़ सौ मैंने एस जी एस टी में से एडजस्ट कर दिया। ऐसा मैंने अगर कर दिया तो क्या होता? तो पचास रुपये सी जी एस टी का क्रेडिट बचता और पचास रुपये ही एस जी एस टी का क्रेडिट बचता। आप करके एक बारी देख लेना, समझ में आ गया ना लॉजिक? तो इस तरीके से हमें ये आंसर सॉल्व करना है एवरीवन, ठीक है जी। तो आगे बढ़ते हैं। Now restriction on utilization of ITC. अब आईटीसी की रिस्ट्रिक्शन भी है कुछ, और वो क्या कहता है आईटीसी की रिस्ट्रिक्शन के बारे में, आ जाओ जरा वो भी देख लेते हैं। The commissioner और officer not below the rank of AC authorised by him is empowered to impose restrictions on utilization of ITC. मतलब कमिश्नर या फिर जो एसी से कम नहीं है, एटलीस्ट एसी है, not below the rank of an AC, ठीक है, authorised by him is empowered to impose the restrictions on the utilization of ITC. मतलब आईटीसी की यूटिलाइजेशन पर वो रिस्ट्रिक्शन डाल सकता है। कौन डाल सकता है? कमिश्नर डाल सकता है in the electronic credit ledger if he has a reasons to believe that such ITC has been fraudulently availed और is ineligible. मतलब अगर किसी इंसान ने आईटीसी को फ्रॉडुलेंटली अवेल किया है या वो इनएलिजिबल है और जबरदस्ती अवेल कर रहा है ना, तो ऐसे केस में कमिश्नर या फिर कोई आ, कोई और ऑफिसर जो कि एसी असिस्टेंट कमिश्नर से लेस रैंक का नहीं होना चाहिए, वो ऑथराइज कर सकता है और एम्पावर कर सकता है। He is empowered, वो वो ये कह सकता है कि मैं रिस्ट्रिक्शन लगा रहा हूं कि आपको आईटीसी नहीं दूंगा क्योंकि आपने आईटीसी फ्रॉडुलेंटली अवेल किया है। The restrictions can be imposed in the following circumstances. First, ITC has been availed on the basis of tax invoice या वैलिड डॉक्यूमेंट। आपको पता है कि आईटीसी जो है आपको टैक्स इनवॉइस या वैलिड डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पे ही लेना है। That issued by non existent supplier, तो मतलब आपने आईटीसी जो लिया है वो टैक्स इनवॉइस के बेसिस पे लिया है, but that is issued by non existent supplier, मतलब ऐसा सप्लायर जो कि रजिस्टर्ड ही नहीं है। दूसरा, without receipt of goods और सर्विसेज, गुड्स रिसीव नहीं किया आपने, आईटीसी ले लिया। नंबर तीन, the tax in relation to which has not been paid to the government, यानी सप्लायर ने गवर्नमेंट को दिया नहीं है बट आप क्रेडिट ले रहे हो। तो अगर ऐसा कर रहे हो तो ऐसे केस में कमिश्नर या फिर कोई और ऑफिसर जो कि एसी से कम का रैंक का नहीं होना चाहिए, has empowered, has been empowered with a view of restriction of giving the ITC to any person, किसी भी पर्सन को वो आईटीसी के लिए रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं दोस्तों। समझ में आ गई बात? और होना भी चाहिए, पावर होनी चाहिए ना किसी के पास। Next, the registered person availing ITC has found non existent और non to be conducting any business from registered place of business. अब पहले वाला जो पॉइंट था वो ये कह रहा था कि जो इनवॉइस बना रहा है वो एग्जिस्टेंट नहीं है। दूसरे वाला ये जो पॉइंट है वो क्या कह रहा है? कह रहा है वो जो रेसिपिएंट है वो रजिस्टर्ड नहीं है कहीं पर, या फिर वो एग्जिस्ट नहीं करता, या फिर वो अपने प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस से बिजनेस नहीं कर रहा।
Next, the registered person availing ITC is not in the possession of tax invoice. अब आईटीसी लेने वाला इंसान, उसके पास टैक्स इनवॉइस नहीं है तो गलत हो गया ना। देखो हम लोगों को याद होगा conditions for taking ITC section 16(2 क्या पढ़ा था हमने? पहला possession of tax paying document, दूसरा supply receipt of goods and services, number तीन सप्लायर को आउटपुट टैक्स जमा करवाना है, नंबर चार, नंबर चार हम लोगों ने पढ़ा था कि रिटर्न फाइल करनी है टाइम पर। तो ये रीजंस थे अगर आपको क्रेडिट लेना है तो। तो बेटा इनमें से कोई भी कंडीशन नहीं हुई तो फ्रॉडुलेंटली आईटीसी अवेल किया ना, तो गलत आईटीसी अवेल किया, यही तो गवर्नमेंट कह रहा है, कह रहा है हम आपके अगेंस्ट एक्शन ले सकते हैं और रिस्ट्रिक्शन डाल सकते हैं आईटीसी लेने के लिए। Okay sir, if the ITC so availed, the restriction can be imposed by not allowing such ITC to be used for discharging any liability under section 49 or not allowing refund of any unutilized amount of such ITC. कहता है जब रिस्ट्रिक्शन का मतलब यहां पर यह है कि आईटीसी को अलाउ नहीं किया आउटपुट टैक्स के साथ एडजस्ट करने के लिए, ठीक है, या फिर रिफंड नहीं मिला अनयूटिलाइज अमाउंट का। Such restrictions can be imposed for a period of up to 1 year from the date of imposing such restrictions. एक साल तक के लिए रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है, जब स्टार्ट करी उसके बाद से एक साल के लिए लगाई जा सकती है। However the commissioner और officer authorised by him can withdraw such restriction if he satisfy the conditions for imposing the restriction so no longer exist. अगर कोई पर्सन ये गवर्नमेंट को प्रूव कर देता है कि सर मैं पहले रजिस्टर्ड नहीं था बट अब रजिस्टर्ड हूँ, तो सर मुझे इतनी बड़ी गुनाह क्यों, मुझे इतनी बड़ी सज़ा क्यों मिल रही है कि एक साल तक आपने कह दिया कि मुझे आईटीसी नहीं मिलेगा, प्लीज़ सर ऐसा मत करो, मेरा बिजनेस बर्बाद हो जाएगा। तो गवर्नमेंट को जाके कन्विंस करने की कोशिश करी और उसको बताया कि मैं अब ट्रू हूँ, मैं आगे सही काम करूँगा। ऐसे केस में कमिश्नर चाहे तो ऑथराइज कर सकता है कि चल यार कोई दिक्कत नहीं, आईटीसी दे देते हैं इसको। बात समझ में आ गई ना? ये बात बिल्कुल सही लिखी है, बहुत ही बढ़िया। तो कमिश्नर के पास भरपूर पावर्स हैं। आगे नाउ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं जी, क्वेश्चन नंबर 1 कर रहे हैं हम, बट मैं फिर से एक क्वेश्चन और करवाना चाहता हूं आईटीसी की यूटिलाइजेशन का। बच्चे कह रहे हैं सर कुछ आईटीसी की यूटिलाइजेशन का क्वेश्चन करवा दो ना, ये लो आईटीसी यूटिलाइजेशन का एक और क्वेश्चन सुनो। देखो अभी हम लोगों ने जैसे ये पढ़ रहे हैं, ये भी पढ़ते हैं, ये भी करते हैं, ये क्वेश्चन तो करने ही करने हैं। इसके अलावा आईटीसी की यूटिलाइजेशन का कैसा क्वेश्चन आ सकता है, एमसीक्यूज बहुत सारे हैं भाई, तो भाई सारे कंप्लीट करने हैं आप लोगों ने एमसीक्यूज, आप लोग जानते ही हैं, कोई डाउट होगा तो आप मुझसे पूछ ही सकते हो, ठीक है। और, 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 और मैं आईटीसी का क्वेश्चन आपको बताता हूँ, वो वाला क्वेश्चन करते हैं। के अंदर तो नहीं है कोई ख़ास। हम्म, हम्म, हम्म। चलो मैं एक क्वेश्चन बनाता हूँ। जैसे एक क्वेश्चन था ना, एक क्वेश्चन आप करके दिखाओ मुझे वाला।
एक ये क्वेश्चन करके दिखाओ मुझे ज़रा। ठीक है, और मान लेते हैं कि आईजीएसटी है, सीजीएसटी दिया है और एसजीएसटी दिया हुआ है। ठीक है, और मान लेते हैं ये है करीब पच्चीस हज़ार रुपये, Input Tax Credit है आठ हज़ार रुपये, ये है दस हज़ार रुपये, ये है तेरह हज़ार रुपये, ये है छः हज़ार रुपये और ये है पंद्रह हज़ार रुपये। ठीक है, आपको क्या निकालना है? कंप्यूट जीएसटी पेबल और अनयूटिलाइज्ड, अनयूटिलाइज्ड क्रेडिट। ठीक है जी, अनयूटिलाइज्ड क्रेडिट निकालो या जीएसटी पेबल निकालो। ठीक है, ठीक है, तो I hope आप लोग क्वेश्चन पहले खुद करोगे, उसके बाद मेरा आंसर देखोगे। तो पहले वीडियो को पॉज करो, ठीक है, और ये क्वेश्चन को सॉल्व करो खुद के खुद, फिर इसके बाद मेरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखना। ठीक है, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। तो I hope आप लोगों ने अब पॉज करके प्ले कर रहे हो। ठीक है, तो मैं अब स्टार्ट कर रहा हूँ। नाउ दोस्तों, अब आपको ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है, मैंने आपको पहले भी बताया था। आप लोग शुरुआत करोगे, यहाँ पे लिखोगे आईटीसी और ये हो जाएगा आईटीसी का अमाउंट। ठीक है, आईटीसी का अमाउंट। यहाँ पे मैं एक और इसको एक और थोड़ा रिफाइन कर सकता हूँ, अमाउंट यूटिलाइज्ड लिख लेते हैं यहाँ पर। ठीक है, अमाउंट यूटिलाइज्ड, ओके। और यहाँ पर हम सारे आउटपुट टैक्स लिख लेते हैं। आउटपुट टैक्स मैंने थोड़ा सा और बेटर कर दिया है फॉर्मेट को, तो देखना आपको अगर ये फॉर्मेट ज़्यादा बेटर लगता है तो ये वाला फॉर्मेट यूज़ करो। C G S T, S G S T, I G S T.
अब सबसे पहले हमें पता है कि आईजीएसटी के क्रेडिट को सेटल करना है ज़रूरी, और आईजीएसटी का क्रेडिट अगर हम लोग देखें तो वो आठ हज़ार रुपये पड़ा है। कितना रुपये पड़ा है आईजीएसटी का क्रेडिट? आठ हज़ार रुपये। और आपको पता है कि आईजीएसटी का क्रेडिट कौन से अमाउंट के साथ सेट ऑफ हो सकता है, और वो आउटपुट टैक्स के साथ सेट ऑफ हो जाएगा। आउटपुट टैक्स में किसके साथ? पहले आईजीएसटी के साथ। ठीक है, आठ हज़ार रुपये का सेटलमेंट कर दिया, आठ हज़ार रुपये का पूरा सेटलमेंट कर दिया आईजीएसटी के साथ। तो आईजीएसटी का क्रेडिट अभी बच गया, नहीं बचा, आईजीएसटी का क्रेडिट बैलेंस हो गया है ज़ीरो। मैं यहीं पे लिख देता हूँ आईजीएसटी क्रेडिट बैलेंस हो गया ज़ीरो। ठीक है, अब हम बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं किसकी, सीजीएसटी की। अब अगर हम सीजीएसटी के बैलेंस की बात करें, देखो आईजीएसटी की अभी पेमेंट पड़ी हुई है, हमें बहुत बड़ा अमाउंट देना है। सीजीएसटी का क्रेडिट, अब आपको पता है सीजीएसटी का क्रेडिट भी आईजीएसटी का सेट ऑफ हो सकता है। सीजीएसटी का क्रेडिट पड़ा है तेरह हज़ार का, सीजीएसटी का क्रेडिट पड़ा है तेरह हज़ार का, और आप क्या कर रहे हो, पूरे तेरह हज़ार सेटल कर रहे हो। पूरे तेरह हज़ार कैसे सेटल करोगे? दस हज़ार रुपये तो आपका सीजीएसटी का सेटलमेंट पड़ा हुआ है, दस हज़ार रुपये का सीजीएसटी का सेटलमेंट पड़ा हुआ है, वो आपने सेट ऑफ कर दिया। और आपको पता है कि आईजीएसटी की जो पेमेंट है, आईजीएसटी की जो लाइबिलिटी है, ठीक है, IGST credit should be set off first, ये बात तो हमारी कंफर्म थी। आईजीएसटी क्रेडिट तो मैंने खत्म कर दिया, बट अगर आईजीएसटी की लाइबिलिटी बची हुई है तो वो तो आप वैसे ही करोगे ना जैसे करो, बट एसजीएसटी के क्रेडिट सेटलमेंट से पहले पहले आप सीजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी के साथ एडजस्ट करोगे, यही बात हम लोगों ने पहले पढ़ी थी। तो इसलिए आपने तीन हज़ार रुपये यहाँ से एडजस्ट करवा दिए। तो लो जी, आईजीएसटी का भी काम, सीजीएसटी का भी काम हो गया तमाम, सीजीएसटी का क्रेडिट बैलेंस अप हो गया है ज़ीरो। ठीक है सर, ठीक है सर। अब बात करते हैं किसकी, अब बात करते हैं किसकी, अब बात करते हैं बेटा एसजीएसटी की। किसकी बात करते हैं? एसजीएसटी की। जब मैं एसजीएसटी की बात करने जा रहा हूं तो एसजीएसटी का अमाउंट कितना है आउटपुट टैक्स में? छः हज़ार, क्रेडिट कितना है? पंद्रह हज़ार। तो मैं पहले तो पंद्रह हज़ार का क्रेडिट लिख रहा हूँ, ठीक है, पंद्रह हज़ार का क्रेडिट लिख रहा हूँ, और एसजीएसटी की लाइबिलिटी कितनी है? छः। अब बचा हुआ अमाउंट आईजीएसटी का जो आउटपुट टैक्स है वो था कितना? आ पच्चीस हज़ार। अगर आप आउट आईजीएसटी का आउटपुट टैक्स देखो पच्चीस है, जिसमें से आठ और तीन ग्यारह तो आप सेट ऑफ कर चुके हो, रह गया चौदह, बट आपके पास यहाँ पर सिर्फ नौ ही बचे हैं, है ना। तो नौ हज़ार रुपये आप किसके साथ सेट ऑफ कर दोगे? एसजीएसटी का आईजीएसटी के साथ। और एसजीएसटी का भी क्रेडिट बैलेंस अब हो जाएगा ज़ीरो, एसजीएसटी का क्रेडिट बैलेंस हो जाएगा ज़ीरो।
ठीक है। तो आपने यहाँ पर भी पूरे पंद्रह हज़ार कर दिए हैं सेटल, और अल्टीमेटली सीजीएसटी की लाइबिलिटी आपने कर दी है, सीजीएसटी की लाइबिलिटी कर दी है, यहाँ पर तो बैलेंस हो गया नील, ठीक है, सबका बैलेंस हो गया नील। यहाँ पे जो सीजीएसटी की लाइबिलिटी बची है, कोई सीजीएसटी की कोई लाइबिलिटी नहीं बची है, ठीक है, सीजीएसटी की जीरो लाइबिलिटी बची है, एसजीएसटी की जीरो लाइबिलिटी बची है, बट आईजीएसटी की अभी भी बची है। आठ और नौ होते हैं सत्रह और तीन होते हैं बीस, ठीक है। Balance, balance liability to be paid, to be paid through electronic cash ledger, electronic cash ledger कितना अमाउंट देना है आपको वो पाँच हज़ार, ठीक है। अब अगर हम लोग देखें, हम लोग, सॉरी, इसका हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं कि सीजीएसटी दस हज़ार रुपये पूरा सेटल कर दिया, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको ऐसे कर देता हूँ, यहाँ पर आप भी ऐसे ही कर लेना। इसको बैलेंस लाइबिलिटी को नीचे लिख लेते हैं, बैलेंस कितना बचा है यहाँ पर लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं पहले कि जितना आपने output tax liability settled, output tax liability settled, ये हो गया दस हज़ार, यहाँ हो गया पूरा छः हज़ार के साथ सेट ऑफ। एस जी एस टी का छः हज़ार था, एस जी एस टी का आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी कितना था, छः हज़ार ही था शायद, सॉरी क्वेश्चन तो ऊपर ही है, हाँ छः हज़ार ही था। तो एस जी एस टी का छः हज़ार यहाँ पे लिख दिया और यहाँ पर लिख दिया बीस हज़ार, ठीक है। अब यहाँ पे लिख दो बैलेंस, बैलेंस पेबल, ठीक है। और पेबल, बैलेंस पेबल में यहाँ पे तो कुछ नहीं आएगा ऑब्वियसली, यहाँ पे आएगा जीरो, यहाँ पे भी आएगा जीरो, यहाँ पे आएगा पाँच हज़ार, ऐसे। तो लो जी मेरा पूरा फॉर्मेट हो गया तैयार, ठीक है। मेरे ख्याल से फॉर्मेट आप थोड़ा सा अपने हिसाब से भी मॉडिफाई कर सकते हो, बट, uh, ये सिर्फ एक, एक इसका रीज़न ये है कि हमें, हमें, uh, कितना पे करना है वो हमें दिखाना होगा प्रेजेंटेशन में, तो आपको करना है, अदरवाइज़ आप अपने तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। बट थोड़ा बेटर होना चाहिए, इससे बेटर हो सकता है, वर्स नहीं हो सकता, ठीक है एवरीवन। नाउ ये बात होती है आईटीसी यूटिलाइजेशन की, तो इस तरीके से हमें करना है। आप लोग समझ गए हो क्या है कानून, कैसे कानून को यूज़ करना है, है ना। तो ये मेरी बातें हो गई हैं ख़त्म। और, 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 और।
ठीक है सर, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, एक दो क्वेश्चन और प्रैक्टिस करते हैं, कुछ डिफरेंट क्वेश्चन है, जैसे कि ये ABC Company Limited registered under GST is engaged in manufacture of heavy machinery. It procured the following items during the month of July. Okay, ये जुलाई मंथ में चार चीजें खरीदी हैं। Determine the amount of ITC available with ABC Company Limited for the month of July by giving necessary explanation for the treatment of various items. Subject to the information given above, assume that all the other condition necessary for availing ITC has been fulfilled. ठीक है सर, तो उन्होंने कहा कि आईटीसी के लिए जो कंडीशंस थी वो सारी फुलफिल हो चुकी हैं, वो सारी फुलफिल हो चुकी हैं। नाउ एवरीवन, इसको कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों? सो, आपको बताना क्या है, computation of, computation of input tax credit ITC, कितना आईटीसी बचा हुआ है वो आपको बताना है। ठीक है, प्रोडक्ट वाइज आप लोग यहाँ पर लिख लोगे, ठीक है, एक तरफ लिख लोगे कि कौन से प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं और क्रेडिट मिलेगा तो उसका रीज़न क्या है, अमाउंट क्या है। तो आप लोग पहले तो यहाँ पे लिख लोगे सीरियल नंबर, ठीक है, यहाँ पे लिख लोगे उसके पर्टिकुलर्स, और पर्टिकुलर्स के नीचे ही आप उसके रीज़न के साथ अमाउंट लिख सकते हो। ठीक है, चलो सबसे पहले आपके पास दिया हुआ electronic electrical transformer to be use in manufacturing process. क्या ये ब्लॉक्ड क्रेडिट में आता है पहले बताओ? नहीं, तो क्रेडिट मिल जाना चाहिए, बिल्कुल मिल जाना चाहिए, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। So electrical transformer, electrical transformer used in manufacturing process, इसका क्रेडिट मिल जाएगा क्योंकि ये ना ही 17.5 में कवर्ड होता है और, और मशीनरी है तो इसका क्रेडिट मिल जाएगा, सीधी सी बात है, कोई रीज़न नहीं लगता कि इसका क्रेडिट ना मिले। ठीक है, 5,20,000। सेकेंड पॉइंट देखते हैं, truck use for transportation of raw material. अब ट्रक अगर आप यूज कर रहे हो for transportation of raw material, तो गवर्नमेंट ने क्या बोला था कि इनएलिजिबल मोटर व्हीकल का क्रेडिट नहीं मिलेगा, ये तो एलिजिबल मोटर व्हीकल है, है ना, ट्रक तो का तो क्रेडिट मिल जाएगा, तो ये 1 लाख का क्रेडिट भी मिल जाएगा। So trucks used for transport of raw material is allowed as ITC Truck, truck use for transportation of raw material, ठीक है, trucks use for transportation of raw material, trucks are eligible motor vehicle, therefore credit is available. तो आप लोग लिख सकते हो कि ये एलिजिबल मोटर व्हीकल है और इसका क्रेडिट इसलिए मिल जाएगा, रीज़न दे देते हैं, ठीक है, एक लाख रुपए का। Next point number three, raw material. भाई रॉ मटेरियल के लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना, रॉ मटेरियल का ही क्रेडिट नहीं मिला तो किसका मिलेगा ज़िंदगी में। तो मेरे को लगता नहीं है इसका रीज़न भी देने की ज़रूरत है, सिंपली दो लाख रुपए रॉ मटेरियल का क्रेडिट मिल जाएगा। जिसका आपको क्रेडिट नहीं मिल रहा उसका तो आपको रीज़न देना पड़ेगा ना, जिसका क्रेडिट नहीं मिल रहा। Fourth, confectionery item, confectionery item, confectionery item is covered under section 17(5 list of blocked credits, ठीक है, देयरफॉर नो आईटीसी, बस नो आईटीसी, तो नो आईटीसी मतलब निल। फाइनली अब हम इसको क्या करेंगे, टोटल, हमारा जो टोटल क्रेडिट मिलेगा, टोटल आईटीसी मिलेगा, वो कितना मिलेगा बताओ, आठ लाख बीस हज़ार, आठ लाख बीस हज़ार। समझ में आ गया सबको, ठीक है। तो वो आइटम जिसका आइटम का क्रेडिट मिलना ही नहीं चाहिए, वो क्यों नहीं मिलना चाहिए, वो आपको ज़रूर लिखना चाहिए, ठीक है। सेक्शन 17(5 याद रहे, मज़ा आ जाएगा, ब्लॉक्ड क्रेडिट का सेक्शन होता है, याद रखना है, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर वन का हो गया आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, वन तो हो गया done. Question number two, XYZ Limited, registered under GST, is engaged to manufacture of taxable goods. Compute ITC available with XYZ Limited for the month of October from the following particulars. ठीक है, आपको दिए हुए हैं inputs A, inputs B, capital goods, input services. आपको बताना है कि उसका क्रेडिट मिलेगा या नहीं मिलेगा और कितना मिलेगा। अगेन इस क्वेश्चन में भी आपको क्रेडिट निकालना है, तो मैं चाहूँगा कि ये क्वेश्चन आप पहले खुद सॉल्व करो, ठीक है। ब्रेक लो, पॉज मारो, ठीक है, और अभी के अभी पहले क्वेश्चन को खुद सॉल्व करो ये वाला, और फिर इसके बाद मेरे सॉल्यूशन को देखना।
तो अब देखते हैं question number two. Question number two, XYZ Limited, a registered under GST, is engaged in the manufacture of taxable goods. Compute the ITC available with XYZ Limited for the month of October from the following particulars. तो आपके पास ये डिटेल्स दी हुई हैं। इनपुट्स ए परचेज किया जिसका जीएसटी एक लाख रुपए था, बट क्वेश्चन में लिखा है one invoice on which GST payable was rupees ten thousand is missing. और आप लोग जानते हो कि अगर आपके पास टैक्स इनवॉइस नहीं होगा तो आपको आईटीसी मिलना भी नहीं चाहिए, यस या नो? तो इसलिए दस हज़ार का आईटीसी नहीं मिलेगा, इसमें नाइन्टी थाउजेंड का आईटीसी मिल जाएगा, ठीक है। और दस हज़ार रुपये के लिए आप क्या रीज़न लिख दोगे? दस हज़ार के लिए आप ये रीज़न लिख दोगे कि दस हज़ार का क्रेडिट इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि आपका टैक्स इनवॉइस आपके पास नहीं पड़ा और टैक्स इनवॉइस के बिना आईटीसी नहीं मिल सकता। तो नाइन्टी थाउजेंड का आईटीसी आप यहाँ ले पाओगे। आगे इनपुट्स भी पचास हज़ार रुपये का जीएसटी है, लिखा है inputs are to be receive in two instalments, first instalment has been receive in October, पहली इंस्टॉलमेंट अक्टूबर में ही मिल गई, ठीक है, पहली इंस्टॉलमेंट अक्टूबर में ही मिल गई और, uh, सेकेंड इंस्टॉलमेंट के बारे में अभी तक बात नहीं की गई। इसका मतलब है सेकेंड इंस्टॉलमेंट आपको अभी तक रिसीव नहीं हुई। लिखा है, कह रहा है compute the ITC available for the month of October. So inputs are to be receive in two instalments, पहली instalment has been receive in October, यानी पूरा अभी तक इनपुट नहीं मिला। और आप लोगों को याद है सेक्शन 16 में आप लोगों ने वन ऑफ द क्लॉज पढ़ा होगा जिसके अंदर हम लोगों ने पढ़ा था goods receive in lots, instalments में जब गुड्स आते हैं जब तक आखिरी लॉट नहीं मिलता तब तक पूरा क्रेडिट नहीं मिलता। तो इसलिए इस अमाउंट का आपको पूरा क्रेडिट तब मिलेगा जब आपको पूरा लॉट रिसीव हो जाएगा। एवरीवन नेक्स्ट कैपिटल गुड्स है एक लाख बीस हजार रुपए के। क्वेश्चन में लिखा है X Y Z limited has capitalised the capital goods at full invoice value inclusive of GST as it avails depreciation on full invoice value, यानी उन्होंने इस पर डेप्रिसिएशन भी अवेल कर लिया है पूरी जीएसटी वैल्यू पर भी। तो क्या आपको जीएसटी का क्रेडिट मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो आप रीजन लिखोगे, सेक्शन 16(3 का रीजन लिखोगे। सेक्शन 16(3 में हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर या तो आप डेप्रिसिएशन क्लेम कर सकते हो जीएसटी अमाउंट का, या फिर आप आईटीसी अवेल कर सकते हो, दोनों में से कोई एक काम कर सकते हो। ये बात आपको वहां पे लिखनी होगी, तो आप लोग जानते हो। नेक्स्ट इनपुट सर्विसेज 225 की इनपुट सर्विसेज हैं दो लाख पच्चीस हजार की, लिखा है one invoice dated twenty January on which GST payable was rupees fifty thousand has been receive in October. तो एक इनवॉइस है जो 20 जनवरी को बनाया गया था on which GST payable was 50 has been receive in October, मतलब वो इनवॉइस आपको अक्टूबर में मिला, यानी ये किस, किस मंथ का Input Tax Credit है जिसकी बात हो रही है, 20 जनवरी, मतलब ये पिछले साल का क्रेडिट है, है कि नहीं? और पिछले साल का क्रेडिट अगर आप लेना चाहते हो तो आप लोग याद कहें कि सेक्शन 16(4 क्या बोलता था, अगले साल के सितंबर मंथ की ड्यू डेट तक या फिर date of filing of annual return whichever is earlier. आप ध्यान से देखो तो एनुअल रिटर्न की डेट दी हुई है 15 सितंबर, इसके बाद आपको पचास हज़ार का जो एक गुड है ना, ये आपको मिला कब है? जो ये जो इनवॉइस है पचास हज़ार वाला, ये कब मिला है? 15 सितंबर के बाद मिला है। तो क्या आप क्रेडिट ले सकते हो? नहीं ले सकते हो। तो one invoice dated twenty January on which GST payable was 50 has been receive in October. तो भाई बहुत लेट हो गया, अब नहीं ले पाओगे इसका क्रेडिट। तो पचास हज़ार का क्रेडिट तो भूल जाओ। अब कितने का क्रेडिट मिलेगा? One lakh seventy five thousand का।
मतलब आपको लिखना होगा कि पचास हज़ार रुपये का क्रेडिट आप क्यों नहीं ले पा रहे हो, रीज़न लिखना होगा। रीज़न क्या लिखोगे? As per section 16(4 the ITC of the previous year can be availed, कब तक ले सकते हो? In the, uh, within the due date of, uh, uh, due date of September month return of the next following year और, uh, date of filing of annual return whichever is earlier. तो क्वेश्चन में लिखा है date of filing of annual return is 15 September, that is, uh, the the return has been filed already on 15 September and invoice has been received on after 15 September, so therefore no ITC will be allowed. तो यहाँ पे 175 का क्रेडिट मिल जाएगा, बाकी चीज़ों का पचास हज़ार का नहीं मिलेगा। तो 175 और 90 ये आपका होता है 2,65,000, ये आपका आंसर आ गया। तो भाई करना क्या है, रीजंस के साथ अपने अपना आंसर देना है। पता चल रहा है कि क्या क्या वजह से आईटीसी मिल रहा है और किस वजह से आईटीसी नहीं मिल रहा है। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं दोस्तों। XT Private Limited, a supplier of goods, pays GST under regular scheme. It has been, it has made the following outward taxable supplies in the tax period: Inter, intrastate taxable supply, interstate tax, uh, interstate supply of goods. It has also furnished the following information in respect of purchases made in, made by it in that tax period. तो ये कुछ purchases हैं जिसका ये टैक्स है और आपके पास ये आईटीसी पड़े हुए हैं, CGST, SGST और IGST के। आपको क्या निकालना है? आपको निकालना है जीएसटी पेबल कितना होगा। So compute the minimum GST payable in cash by XT Private Limited by the tax period. Make suitable assumptions as and when required, जहां पर भी आपको ज़रूरत लग रही है। तो स्टार्ट करें। मैं इसका कलर कर देता हूँ, थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, ये लाइट हो जाएगा ज़्यादा, है ना, ब्लैक में ही करते हैं यार, बेस्ट है, ब्लैक बेस्ट है। चलो, so computation, computation of GST payable by XT Private Limited। ठीक है, अब आप जब ये क्वेश्चन करने लगे आपको कंप्यूटेशन लिखकर उसके बाद आपको एक टेबल बनाना पड़ेगा। हाँ ठीक है, इसके अंदर आप यहाँ पर दिखाओगे, एक तरफ तो लिखोगे पर्टिकुलर्स, यहाँ पे लिखोगे आप, यहाँ पे लिखोगे आप क्या क्या है यहाँ पर, टैक्सेस लिख लो ना यहाँ पर।
टैक्सेस, ठीक है। यहाँ पे कौन कौन से टैक्सेस आएंगे, एक तरफ आ जाएगा सी जी एस टी, एक तरफ आ जाएगा एस जी एस टी, मेरे ख्याल से आई जी एस टी तो है नहीं, है ना, और यू टी जी एस टी तो है नहीं, आई जी एस टी, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले आप स्टार्ट करोगे तो स्टेप वन, सबसे पहले आप क्या लिखो, यहाँ पर आपकी परचेजेस लिख लो, तो Input Tax Credit, तो आपको पता होना चाहिए कि आपका क्रेडिट क्या है। तो आपके क्रेडिट की डिटेल्स आपको ऑलरेडी दी हुई है, ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है, this is opening balance, opening balance दिया हुआ है दोस्तों। ओपनिंग बैलेंस आपको कितना दिया है, 57 है सी जी एस टी का क्रेडिट जो आपके पास पहले से पड़ा हुआ था, एस जी एस टी का पड़ा नहीं था, आई जी एस टी का कितना पड़ा हुआ था, 70,000। तो ये आपके पास क्रेडिट ऑलरेडी पड़ा हुआ है, Input Tax Credit. अब Input Tax Credit के अलावा आपके पास कुछ परचेजेस भी हैं। इंट्रा स्टेट परचेज है 2 लाख रुपए का, इंट्रा स्टेट परचेज है 2 लाख रुपए का। जो इंट्रा स्टेट परचेज है 2 लाख रुपए का, ये आपका 2 लाख रुपए का परचेज है जिस पर इतना जीएसटी है, तो 9% सी जी एस टी, 9% एस जी एस टी है ना। तो 9% 2 लाख के ऊपर लगेगा 18,000 और एस जी एस टी भी लगेगा दो, नौ परसेंट अट्ठारह हज़ार, दो लाख रुपए के ऊपर, तो आई जी एस टी हो गया 0। इसी तरीके से इंटर स्टेट परचेज जब आप निकाल रहे होगे, इंटर स्टेट परचेज, तो इंटर स्टेट परचेज है 50,000 रुपये का गुड्स, ठीक है, और उसके ऊपर 18% का क्या है, आई जी एस टी। तो 50,000 रुपये के ऊपर 18% का I T C कितना बनता है, 9,000, 9,000, ये आपका आ गया। तो मेरे पास जो क्रेडिट की डिटेल्स आ गई, ठीक है, मेरे पास क्रेडिट की डिटेल्स आ गई हैं, ये मेरे पास आईटीसी का है डिटेल्स, ठीक है, ये आ गया 75,000, ये आ गया 18,000 और ये आ गया 79,000, ठीक है। तो ये मेरे पास क्रेडिट की डिटेल्स आ गई हैं। अब, अब मुझे क्या करना है, स्टेप 2 निकालना है। स्टेप 2 क्या है मेरा, आउटपुट टैक्स, आउटपुट टैक्स, ठीक है। आउटपुट टैक्स मेरा क्या है, आउटपुट टैक्स मेरा क्या है, सबसे पहले आप देखो आउटपुट टैक्स में आपका intra state supply of goods है, intra state supply of goods है। Intra state supply of goods में 8 लाख रुपए के सप्लाई है और इस 8 लाख रुपए पर इंट्रा पे 9% सी जी एस टी और 9% एस जी एस टी लगा होगा, तो 9% इज 72, 9% 72, आई जी एस टी कुछ नहीं होगा। इंटर, इंटर स्टेट सप्लाई पर, इंटर स्टेट सप्लाई पर आपका 3 लाख का इंटर स्टेट है और आई जी एस टी लगेगा 18% के हिसाब से 3 लाख पर हो गया 54,000।
तो ये हमारी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी आ जाएगी दोस्तों। आउटपुट टैक्स, आउटपुट टैक्स ये आ गया सेवेंटी टू, सेवेंटी टू और ये आ गया फिफ्टी फोर, ठीक है। तो ये हमारा कहानी स्टेप टू का ख़त्म। अब हमें क्या करना है, स्टेप थ्री जीएसटी पेबल निकालना है। मैं, मैं फिर से बता रहा हूँ, ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी पहले करवा चुका हूँ। जीएसटी पेबल कैसे निकालते हैं, आउटपुट टैक्स माइनस आईटीसी याद आ रहा है? ये बात मैंने पहली या दूसरी क्लासेस के अंदर यही फॉर्मेट के हिसाब से करवाया था, आउटपुट टैक्स माइनस आईटीसी। अब हमें ये करना है, ठीक है। अब आप देखो आउटपुट टैक्स माइनस आईटीसी, आप लोग जानते हैं कौन सा टैक्स किसके साथ सेट ऑफ हो सकता है। क्या आपके पास सीजीएसटी का क्रेडिट पड़ा हुआ है, ठीक है, सेवेंटी फाइव, और सीजीएसटी का ही सेटलमेंट पड़ा हुआ है आउटपुट टैक्स में। आपको एक बात पे ध्यान रखना है, सबसे पहले आईजीएसटी का क्रेडिट खत्म करना है ना, तो पहले आप चेक करो आईजीएसटी का क्रेडिट खत्म हो रहा है नहीं हो रहा। सेवेंटी नाइन में से फिफ्टी फोर एडजस्ट करने के बाद आईजीएसटी का क्रेडिट बच रहा है, ठीक है। सबसे पहले पहली प्रायोरिटी आईजीएसटी के क्रेडिट की होनी चाहिए। तो आईजीएसटी का क्रेडिट बैलेंस बच रहा है, कितना बच रहा है, seventy nine minus fifty four. IGST credit balance after settlement with IGST liability. IGST liability को सेटल करने के बाद आईजीएसटी का जो क्रेडिट बच रहा है वो कितना बच रहा है, ये देखो, ये बच रहा है सेवेंटी नाइन माइनस फिफ्टी फोर, मेरे ख्याल से पूरे पच्चीस हज़ार, ठीक है, पूरे पच्चीस हज़ार रुपये बच रहे हैं। अब ये पच्चीस हज़ार का जो क्रेडिट बच रहा है ये हमें पहले ख़त्म करना है, ये हम जानते हैं, है ना। तो आप पच्चीस हज़ार के क्रेडिट को छोड़ नहीं सकते हो किसी भी हाल में, ठीक है। अब ऐसे केस में आपको पता है कि आपका आउटपुट टैक्स, अ, कितना पड़ा हुआ है सीजीएसटी का और कितना पड़ा हुआ है एसजीएसटी का आउटपुट टैक्स, बट आपने देखा एसजीएसटी का आउटपुट टैक्स तो ढेर सारा पड़ा हुआ है, ठीक है, और आपका आराम से क्रेडिट आईजीएसटी का सेटल हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने देखा सेवेंटी टू है ना, सेवेंटी टू है, आईजीएसटी का क्रेडिट जो है सेटल करना है ना, वो आप सीजीएसटी के साथ भी कर सकते हो, एसजीएसटी के साथ भी कर सकते हो, किसी भी ऑर्डर में कर सकते हो। तो यार मेरे को बहुत ही सिंपल सा लॉजिक नज़र आ रहा है, अट्ठारह हज़ार का क्रेडिट पड़ा एसजीएसटी का और बहत्तर हज़ार का आउटपुट टैक्स पड़ा एसजीएसटी का, तो भाई मेरे हिसाब से बड़ा बैलेंस पड़ा हुआ है, तो मैं वहाँ पे सेटल कर दूंगा, मैं एसजीएसटी के साथ सेट ऑफ कर दूंगा। अभी मैं क्या करता हूँ, मैं अभी क्या करता हूँ, सेकेंड पॉइंट में क्या करता हूँ, आईजीएसटी के क्रेडिट को, IGST credit adjusted with SGST, ठीक है, मैंने एसजीएसटी के साथ एडजस्ट कर दिया, एसजीएसटी के साथ एडजस्ट कर दिया। कितना एडजस्ट कर दिया बताओ? पच्चीस हज़ार रुपये का क्रेडिट मैंने एडजस्ट कर दिया, ठीक है। यहाँ जैसे ही मैंने पच्चीस हज़ार का क्रेडिट एडजस्ट कर दिया तो मेरा यहाँ पे हो गया काम तमाम, एसजीएसटी का क्रेडिट हो गया फिनिश, एसजीएसटी का क्रेडिट, अ, वहाँ से फिनिश हो गया। थर्ड, अब मेरे को बस देखना है कि एसजीएसटी का और किसके साथ सेट ऑफ हो सकता है। अब मैं सीजीएसटी का क्रेडिट की बात करता हूँ, CGST set off, CGST set off करने के बाद 75 का क्रेडिट और 72 का आउटपुट टैक्स, बैलेंस क्रेडिट कितना बच रहा है एस सीजीएसटी में? तीन हज़ार रुपये का क्रेडिट बच रहा है दोस्तों। कितने का क्रेडिट बच रहा है? तीन हज़ार का, ठीक है। और ये तीन हज़ार का क्रेडिट आपको पता है कि आपके पास आईजीएसटी की लाइबिलिटी भी नहीं है, ठीक है, और आपके पास एसजीएसटी की लाइबिलिटी आप सेट ऑफ कर नहीं सकते, ठीक है। तो ये तीन हज़ार का क्रेडिट बचा रहेगा, इसमें कभी आंसर में चेंज नहीं आ सकता, ये तो वैसे का वैसे ही रहेगा इंटैक्ट। और रही बात आईजीएसटी की, सॉरी एसजीएसटी की, तो एसजीएसटी का यहाँ पर आउटपुट टैक्स थर्ड फोर्थ में लिख दूंगा, SGST credit set off balance payable. अब बैलेंस पेबल कितना बच रहा है? एसजीएसटी का क्रेडिट सेट ऑफ हो गया और बैलेंस पेबल कितना बच रहा है? सीधा एसजीएसटी का क्रेडिट सेट ऑफ कर दो एसजीएसटी की लाइबिलिटी के साथ जो आपके सामने है, ठीक है। आउटपुट टैक्स आपने एडजस्ट कर दिया 72 माइनस 18, 72 माइनस आपने पहले इसमें से पच्चीस हज़ार भी हटा दिए जो आईजीएसटी के क्रेडिट के थे, और अठारह हज़ार का एसजीएसटी का क्रेडिट भी हटा दिया, अभी भी उनतीस हज़ार रुपये पेबल है, ठीक है। तो एसजीएसटी में उनतीस हज़ार रुपये अभी भी क्या है, पेबल है, twenty nine thousand is still payable. और आईजीएसटी की लाइबिलिटी की बात करो तो आईजीएसटी का तो कोई बैलेंस बचेगा नहीं, यहाँ पर तो बचेगा ज़ीरो। आईजीएसटी क्रेडिट ऑलरेडी यहाँ पर बैलेंस हो जाएगा ज़ीरो। तो अब मेरा फाइनली आंसर मैं यहाँ पर लिख दूंगा कि मेरा आंसर क्या है। सीजीएसटी का जो क्रेडिट है वो बच रहा है बैलेंस तीन हज़ार रुपये का, और एसजीएसटी का पेबल बच रहा है, एसजीएसटी का पेबल बच रहा है जो कि कितना है, rupees twenty nine thousand. Is that clear? तो इस तरीके से हम लोगों को इसको सॉल्व करना है। मैं यहाँ पर सीजीएसटी का क्रेडिट शायद, सीजीएसटी का क्रेडिट एडजस्ट तो नहीं कर दिया था कहीं, नहीं, बट कहाँ एडजस्ट करता, कुछ बचा भी होना चाहिए ना सेटल करने के लिए। एसजीएसटी के साथ तो कर नहीं सकता हूँ। क्वेश्चन में अच्छा पेबल निकालने के लिए बोला था ना यार, पेबल निकालने के लिए बोला था, कितना पेबल है, तो वो ये पेबल है, बस आंसर यही है। हालांकि यहाँ पे क्रेडिट बच रहा है, किसका क्रेडिट बच रहा है, सीजीएसटी का क्रेडिट बच रहा है, कितने रुपए का, तीन हज़ार रुपये का। समझ में आया ना कैसे करना है? चलो तो ये है आपके सामने, ठीक है। इसके बाद अब हम आ जाते हैं विद सॉल्यूशंस वाले क्वेश्चंस, विद सॉरी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस पर। एमसीक्यूज तो आप लोग करोगे और आप मुझसे डिस्कस करोगे अगर कोई डाउट है तो।
तो इसके सॉल्यूशंस आपको मिल जाएंगे, ठीक है, इसके सॉल्यूशंस आपको मिल जाएंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले भी दिए हुए हैं इसके सॉल्यूशंस। आप लोग इसके सॉल्यूशंस मेरे साथ, अ, मेरे से पहले आप खुद इसको करके देखोगे और उसके बाद मैं आपको इसके सॉल्यूशंस दे दूंगा, आपको इसको सॉल्व करना है और, अ, फिर इसके सॉल्यूशंस आप मुझसे ले लेना चैप्टर नंबर 6 के, जो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस बहुत ही ज़बरदस्त प्रैक्टिकल क्वेश्चन दिए हुए हैं, जैसे क्वेश्चन नंबर 20 है, क्वेश्चन नंबर 19 है, ठीक है। मैं चाहूँगा कि आप लोग ये क्वेश्चन खुद सॉल्व करो और, अ, बाकी सब कुछ वैसा ही है, आंसर्स मैं आपको दे दूंगा, आप लोग इसके साथ आप लोगों ने जो डाउट पूछने होंगे आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। बट क्वेश्चन सारे करने हैं दोस्तों, अगर आपने क्वेश्चंस नहीं किए ना तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है। क्वेश्चन सारे करने हैं, ठीक है। मैं आपको इसके सजेस्टेड आंसर दे रहा हूँ, तो आपको क्वेश्चन सारे प्रैक्टिस करने हैं, बिना क्वेश्चन प्रैक्टिस किए मज़ा नहीं आने वाला। समझ में आ गई बात? मैं ये क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि मैंने इसके जैसे क्वेश्चंस आपको पहले ही करवा दिए हैं, ठीक है। और, अ, सजेस्टेड आंसर मैं दे दूंगा, अगर उस सजेस्टेड आंसर में कोई डाउट होगा तो आप मुझसे पूछ लेना, तो मुझे समझ में आ जाएगा कि आपको कहाँ डाउट आ रहा है, कुछ पूछना है उससे रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। या एक काम करते हैं, एक बार ही रिव्यू करवा ही देता हूँ क्वेश्चन पेपर में, मुझे ऐसे लगेगा तो मैं आपको बता दूंगा कि कहाँ पे प्रॉब्लम है। चलो मैं डिस्कस कर ही लेता हूँ सब्जेक्टिव क्वेश्चन एक बारी। What is input tax? आप लोग जानते हैं गुड्स परचेज करने पर जो टैक्स पे करते हैं उसको इनपुट टैक्स बोलते हैं, और उस पर जो C G S T, S G S T, मतलब कई तरह के इनपुट टैक्स होते हैं। इंट्रा परचेज किया तो C G S T, S G S T है, इंटर परचेज किया तो आई जी एस टी है। ये बातें यहाँ पे लिखनी होंगी, आप लोग अपने आप आंसर लिखोगे। What are the conditions necessary for availing I T C? तो कंडीशंस क्या है आप लोग जानते हैं, सेक्शन 16(2 यहाँ पर आपको लिखना होगा। Can a person take ITC without payment of consideration for the supply of along with tax? क्या कोई पर्सन आईटीसी ले सकता है without payment of consideration for the supply along with tax? भाई आईटीसी वो नहीं ले सकता जब तक कंसिडरेशन की पेमेंट नहीं करते हो। देखो पहले तो आप आईटीसी ले लेते हो, बट आपको याद होगा इसमें 180 डेज वाला क्लॉज है, वो आपको मेंशन करना होगा। कौन सा क्लॉज? 180 डेज कि इनवॉइस के विद इन 180 डेज पेमेंट हो जानी चाहिए। अगर पेमेंट नहीं हुई तो जो आईटीसी ले रखा है ना वो आपको रिवर्स करना पड़ेगा और उसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा from the date of availing the credit. याद आ रहा है? So can a person take ITC without payment of consideration for the supply along with tax? So आप लोग लिखोगे यस, अगर एक रेसिपिएंट ने पैसे नहीं दिए हैं फिर भी वो आईटीसी ले सकता है, but only till 180 days. After 180 days अगर आपने 180 डेज हो गए और 180 डेज के बाद भी पेमेंट नहीं करी तो ऐसे केस में रेसिपिएंट का आईटीसी उससे ले लिया जाएगा और, अ, रेसिपिएंट से उसका आईटीसी ले लिया जाएगा और उसका जो आईटीसी जिस डेट से था उस डेट से इंटरेस्ट लगना स्टार्ट हो जाएगा। 6 महीने का इंटरेस्ट लग जाएगा, मतलब उसके बाद जितना लेट करेगा उतनी दिक्कत, ठीक है। तो ये आंसर आपको लिखना है, आप समझ गए हो आंसर क्या लिखना है, ठीक है। तो मैं आपको सजेस्टेड आंसर भेजूंगा इसके, बट आप लोग क्या करोगे, अपने आंसर्स पहले खुद लिखोगे। What is the time limit for taking ITC? ITC time limit क्या है? आईटीसी का टाइम लिमिट है पिछले साल का अगर आईटीसी लेना है तो अगले साल के सितंबर मंथ की ड्यू डेट या फिर date of filing of annual return, whichever is earlier.
ठीक है, और ये बात हो गई। और क्या इसका रीज़न हो सकता है भाई? इसका रीज़न बहुत सिंपल है। गवर्नमेंट कहता है कि आप अगर आईटीसी लेना चाहते हो, आप पिछले साल से रिलेटेड कोई भी रिकॉर्ड्स को चेंज करना चाहते हो तो आप अगले साल के सितंबर मंथ से पहले पहले कर लेना, ठीक है, या फिर, अ, date of filing of annual return से पहले पहले कर लेना, ठीक है, क्योंकि date of filing of annual return में आप पिछले साल को पूरा फ्रीज कर रहे हो, इस रीज़न से पूरा फ्रीज कर रहे हो, मतलब आप क्लियर कर देते हो कि भाई यही है हमारे पास जो information. What is the ITC entitlement of the newly registered person? देखो, न्यूली रजिस्टर्ड पर्सन के केस में जब वो अनरजिस्टर्ड से रजिस्टर्ड होता है तो ऐसे केस में उसको कुछ बातों का ध्यान देना होता है। अनरजिस्टर्ड से रजिस्टर्ड होने की वजह से उसके पास जो भी input, input, uh, contained in semi finish goods और input contained in finish goods या finish good held as stock in trade, तो ये जो आपके पास पड़े होते हैं उन सब का जो जीएसटी पे किया था उसका वो आईटीसी ले पाता है। So what is the ITC entitlement of the newly registered person? Yes, ITC entitlement किन किन चीज़ों का है मैंने आपको बताया। फिर आपको आईटीसी कब मिलता है? न्यूली रजिस्टर्ड पर्सन का आईटीसी तब मिलता है जब वो रजिस्टर्ड हो जाता है in the case of voluntary registration, जब रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आ जाता है, उससे एक दिन पहले जो भी स्टॉक पड़ा होगा उसका क्रेडिट ले लेगा। और अगर हम बात करें न्यूली रजिस्टर्ड पर्सन केस में कंपलसरी रजिस्ट्रेशन के केस में, मतलब जब आप कंपलसरी मैंडेटरली रजिस्टर्ड हो जाते हो तो ऐसे केस में जिस डेट पे आप लायबल हुए थे उससे एक दिन पहले जो भी स्टॉक पड़ा होगा उन सब चीज़ों का आपको क्रेडिट मिल जाएगा। What is the tax implication of the supply of capital goods by a registered person who had taken ITC on such capital goods? तो दोस्तों मैंने आपको ये बात बताई थी कि कैपिटल गुड्स के ऊपर अगर आपने जीएसटी दिया हुआ है और, अ, मतलब आपने उसका क्रेडिट लिया हुआ है, तो गवर्नमेंट कहता है जब भी आप इसको सप्लाई करोगे तो आपको, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कैपिटल गुड्स की सप्लाई पर हम क्या करेंगे, टैक्स ऑन ट्रांजैक्शन वैल्यू या फिर जितना टाइम आपने उसको यूज़ किया है उसका पाँच परसेंट पर क्वार्टर और पार्ट देयर ऑफ रिड्यूस करने के बाद जो क्रेडिट होगा वो क्रेडिट रिवर्स कर दो या tax on transaction value whichever is higher, वो आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा। तो ये बात आपको यहाँ लिखनी है। तो मेरे ख्याल से सारी बातें याद आ रही होंगी और शायद बहुत सारे बच्चे अपने आप सॉल्व करना भी स्टार्ट कर चुके होंगे। Question number seven, a registered person transfers its business to another person. In such registered person allows allowed to transfer the unutilized ITC lying in the electronic credit ledger to such transferred business. कब कब होता है ऐसा कि आप रजिस्टर्ड पर्सन एक पर्सन दूसरे पर्सन को बिजनेस का बिजनेस ट्रांसफर करता है और आईटीसी ट्रांसफर हो जाता है? तो दोस्तों आईटीसी ट्रांसफर तब होता है जब बिजनेस में एसेट्स के साथ साथ उसकी लाइबिलिटीज़ भी ट्रांसफ़र की गई हों। अगर आपको याद है तो मैंने ये बात बताई थी कि अगर लाइबिलिटीज़ ट्रांसफ़र नहीं की हैं तो आईटीसी ट्रांसफ़र नहीं होगा। सो, जब भी कोई कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस आते हैं, जब भी कुछ ऐसा होता है, तो आपको याद रखना है हमेशा कि एक पर्सन दूसरे पर्सन को बिजनेस ट्रांसफ़र जब करता है, ऐसे केस में आईटीसी ट्रांसफ़र तब होता है जब लाइबिलिटीज़ भी ट्रांसफ़र की जाती हैं। और इसके लिए हम लोगों ने ये भी पढ़ा था कि आपको चार्टर्ड या कॉस्ट अकाउंटेंट से सर्टिफाई कराना होगा कि हाँ ये जो, आ, जो क्या कहते हैं, बिजनेस है जो ट्रांसफ़र हुआ है उसमें लाइबिलिटीज़ के प्रोविज़न भी ट्रांसफ़र किए गए हैं और सिर्फ एसेट्स नहीं लाइबिलिटीज़ भी ट्रांसफ़र किए गए। तो ऐसे केस में आईटीसी जो है मिल जाता है दूसरे पर्सन को। ठीक है जी।
ठीक है, ट्रांसफर्ड बिजनेस को मिल जाता है। Next question number 8, Swastik private limited is a manufacturer of taxable goods. It is it purchase a machinery of rupees 8 lakh on which IGST 14,400 is paid. The company has claimed depreciation under income tax on the full value of the machine including GST component and on which ITC availed of rupees 14,400 paid by it as IGST. Examine if the stand taken by company is correct in law. तो कंपनी कहती है कि हमें डेप्रिसिएशन चाहिए under income tax on full invoice value of the machine including GST component as also availed of ITC. मतलब आईटीसी भी चाहिए और जीएसटी कॉम्पोनेंट। तो गलत कह रही है कंपनी, क्योंकि सेक्शन, सेक्शन 16(3 क्या बोलता है कि डेप्रिसिएशन या तो ले लो या फिर आप आईजीएसटी का क्रेडिट ले, या तो आप क्रेडिट ले लो, तो दोनों में से कोई एक चीज़ कर सकते हो, simple. Question number 9, Sigma Consultants and LLP of the finance professionals provide finance, finance consult, consultancy services. It made an advance payment of rupees one lakh eighteen thousand inclusive of IGST 18% in the month of October to Azuro Computer Services for developing a software. The software would be used by LLP to enhance the precision of the financial advice given by it to various clients. The balance payment is to be made after successful test runs of the software in the month of December. Sigma Consultants has availed ITC of IGST of rupees 18,000 in the month of October. Do you think Sigma Consultants can avail such ITC? Yes, बिल्कुल आईटीसी वो ले सकते हैं। देखो, एडवांस पेमेंट दे दी है आपके पास, देखो आपको क्रेडिट लेना है तो क्रेडिट लेने के लिए एलिजिबिलिटी देखनी है। क्या देखनी है? एलिजिबिलिटी। तो सिग्मा कंसल्टेंट्स के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, कंडीशंस क्या है? पहली कंडीशन क्या है कि वो जो, अ, गुड्स हैं वो रिसीव हो जाने चाहिए, गुड सर्विसेज। दूसरा टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए, और उन्होंने कहा यस उनके पास इनवॉइस है, है ना, इनवॉइस है ना, the service use by, तो obviously it made a payment of one lakh eighteen thousand inclusive of IGST in the month of October. मैं ये मान के चलूँगा कि उनके पास अगर ये चारों चीज़ें हैं, क्या चीज़ें हैं, टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट है, अगर उन्होंने गुड्स को रिसीव कर लिया, सॉरी सर्विसेज को रिसीव कर लिया है, और अगर सप्लायर ने जीएसटी गवर्नमेंट को जमा करवा दिया है, और अगर आपने रिटर्न फाइल कर दिया है, तो यस आईटीसी आपको मिल जाएगा। किसको मिल जाएगा? सिग्मा कंसल्टेंट्स को मिल जाएगा, but within 180 days of the date of invoice, उस डेट से 180 डेज के अंदर अंदर आपको पेमेंट कर देनी है। अगर आपने पेमेंट नहीं करी तो जो आपने आईटीसी लिया हुआ था वो रिवर्सल करना पड़ेगा और उसके ऊपर इंटरेस्ट भी लग सकता है from the date of availing the credit. याद आ रहा है ना ये बात? आप जितनी आसानी से आप बोल पा रहे हो उतनी आसानी से लिखना भी है, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर 9, तो आप कर लोगे इसका, ठीक है जी। आगे देखो question number 10, a taxable person is a business of IT, in the, in the business of IT, he buys a car, maximum seating capacity 5 persons. तो ये इनएलिजिबल मोटर व्हीकल हो गया, बिल्कुल sir, of use of his executive director, और इनएलिजिबल पर्पस के लिए ले लिया, क्रेडिट मिलेगा? सवाल ही नहीं पैदा होता, सवाल ही नहीं पैदा होता कि क्रेडिट मिलेगा। No, credit cannot be claimed because it is covered under blocked credit section 17(5।
Question number 11, a technical testing agency tests and certifies each batch of machine tools before dispatch of a by BMT Limited. Some of these tools are dispatched to a unit in SEZ without payment of GST as these supplies are not taxable. ठीक बात है। The finance professional of the BMT Limited wanted to know whether they need to carry out reversal of ITC on testing agency services to extent attributable to SEZ supplies. Give your comments. देखो, आप लोग जानते हैं कि SEZ को सप्लाई करने पर जीएसटी नहीं लगता। मैंने आपको पहले ही बताया था, SEZ को सप्लाई करने पर जीएसटी नहीं लगता या एक्सपोर्ट करते हो तो भी जीएसटी नहीं लगता, दोनों ही केसेस में जीएसटी नहीं लगता। बट एक बात बताओ, इन दोनों ही केसेस में आपने जो गुड्स खरीदे हैं उनके ऊपर जो जीएसटी पे किया होगा, क्या उसका क्रेडिट मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए? गवर्नमेंट कहता है यस मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट एंकरेज करती है कि आप SEZ को बेचते हो या एक्सपोर्ट करते हो, क्योंकि अगर क्रेडिट नहीं देगी तो ये चीज़ कॉस्ट में ऐड हो जाएगी और वो चीज़ महंगी हो जाएगी, तो अल्टीमेटली हमने इसको क्रेडिट देना है। So technical testing agency is right यहाँ पर कि क्रेडिट उसको मिलना चाहिए, क्रेडिट रिवर्स नहीं होना चाहिए। सॉरी, राइट नहीं है, बल्कि टेस्टिंग एजेंसी तो ये बोल रही है कि उसको क्रेडिट रिवर्स करना चाहिए, गलत, क्रेडिट रिवर्स नहीं करना चाहिए, क्रेडिट उसको मिलना चाहिए। A technical testing agency tests and certifies each batch of machine tools before dispatch by BMT Limited. Some of these tools are dispatched to a unit in SEZ without payment of GST as these supplies are not taxable. The finance personnel of the BMT Limited, अच्छा BMT Limited की कंपनी बोल रही है, wanted to know whether they need to carry out the reversal of ITC. ठीक है, BMT Limited की कंपनी कह रही है कि क्या हमें उसको क्या, आ, जो है उसको रिवर्स कर देना चाहिए। हो क्या रहा है, मैं थोड़ा सा क्वेश्चन में मैं आ, अलग तरीके से सोच लिया। एक्चुअली हुआ क्या है, एक टेक्निकल टेस्टिंग एजेंसी को आपने हायर किया, टेस्ट, टेक्निकल टेस्टिंग एजेंसी को हायर किया, आप अपने प्रोडक्ट्स की क्या करा रहे हो, टेक्निकल टेस्टिंग करा रहे हो। आप कौन हो, बीएमटी लिमिटेड हो। ठीक है, अब बात यहाँ पर ये हो रही है कि बीएमटी लिमिटेड कहता है कि जो टेक्निकल टेस्टिंग एजेंसी की सर्विस है, ये टेक्निकल टेस्टिंग के एजेंसी की सर्विसेज जो आपने ले रहे हो, और technical testing agency test and certifies each batch of machine tools before dispatch by BMT Limited. Some of these tools are dispatch. अब बीएमटी लिमिटेड कुछ टूल्स कहाँ पे भेज रहा है, SEZ में भेज रहा है। ठीक है, और इन टूल्स की भी क्या हो रही है, टेस्टिंग हो रही है। इन टूल्स की भी क्या हो रही है, टेस्टिंग हो रही है। ठीक है, कह रहा है some of these tools are dispatch to a unit in SEZ without payment of GST as these supplies are not taxable. तो गवर्नमेंट ने बोला क्योंकि ये टेक्निकल टेस्टिंग की जो मैं सर्विस ले रहा हूँ ये एक इनपुट सर्विस हो गई है ना, और आगे जो मैं दे रहा हूँ आउटपुट वो मैं SEZ को दे रहा हूँ, तो ये जीरो रेटेड है। तो वो उनका दिमाग में ये आ रहा है कि सर ये जो जीएसटी आपने इस पर पे किया होगा क्या इसका क्रेडिट मिलना चाहिए, आईटीसी रिवर्स नहीं कर देना चाहिए? गवर्नमेंट कहेगा नहीं। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि ये SEZ है, जीरो रेटेड, ये एग्जेम्प्ट नहीं है, जिसको जीरो रेटेड बोलते हैं, और ये टैक्सेबल होते हैं, इसलिए इसका क्रेडिट गवर्नमेंट देता है।
ठीक है sir, okay sir. Question number 12. A B, a registered person, was paying tax under composition scheme up to 30th July. However, with effect from 31st July, A B lim-, becomes liable to pay tax under regular scheme. Is A B eligible for any ITC? Yes, obviously. Composition से जब वो रेगुलर में गया तो उससे एक दिन पहले, जिस दिन वो गया, कब गया? 31 जुलाई को, तो उससे पहले एक दिन पहले 30 जुलाई को जो भी उसके पास इनपुट्स पड़े हैं, जो भी उसके पास वर्क इन प्रोग्रेस पड़ा है उसके अंदर इनपुट्स पड़े हुए हैं, जो भी उसके पास फिनिश गुड्स पड़े हैं उसके अंदर जो इनपुट्स पड़े हुए हैं, जो भी आपके पास फिनिश गुड्स पड़े हुए हैं in fact as a stock in trade या फिर कैपिटल गुड्स पड़े हुए हैं, उन सब का आपको क्रेडिट मिल जाएगा। इनपुट्स एक साल पुराने नहीं होने चाहिए, एक साल से ज़्यादा पुराने नहीं होने चाहिए, इनवॉइस से जब से बना है उससे एक साल से पुराने नहीं होने चाहिए, नहीं तो क्रेडिट नहीं मिलेगा। और कैपिटल गुड्स के केस में 5% पर क्वार्टर को रिमूव करने के बाद ही आपको क्रेडिट मिलेगा। याद आ रहा ना, ये सब बातें आपको लिखनी होंगी। Next, Babla Enterprises is exclusively is engaged in making exempt supply of goods and is thus not registered under GST. On 1st of October, the exemption available on its goods get withdrawn. On that day, the turnover of Babla Enterprises was 50 lakh. Examine the eligibility of Babla Enterprises for availing ITC. So Babla Enterprises exclusively engaged in making exempt supply. अभी तक exempt supply करता था and is thus not registered under GST, इसलिए उसने रजिस्ट्रेशन नहीं कराई। बट 1 अक्टूबर को सडनली क्या होता है कि exemption available on its goods gets withdrawn, मतलब इसके बाद से अब वो टैक्सेबल हो गया। अब ऐसे केस में जब वो एग्जेम्प्ट गुड टैक्सेबल हो जाता है तो गवर्नमेंट क्या बोलेगा, on that day the turnover of Babla Enterprise 50 lakh, तो रजिस्ट्रेशन करानी पड़ेगी। बट जैसे ही गुड एग्जेम्प्ट से टैक्सेबल हो गया, you become liable for registration because you are already having a turnover of more than 20 lakh. So liable आप उसी दिन हो गए जब भी जैसे ही वो एग्जेम्प्ट से टैक्सेबल हो गया। जैसे ही वो एग्जेम्प्ट से टैक्सेबल हो गया उस डेट से लाइबल हो गया, उसके विद इन 30 डेज आपको रजिस्ट्रेशन करवा लेनी चाहिए थी। ठीक है, विद इन 30 डेज आपको रजिस्ट्रेशन करवा लेनी चाहिए थी, ये बात हम पढ़ते हैं ना। तो ऐसे केस में अगर आपने नहीं करवाई, ऑब्वियसली आपने, अ, आपका लाइबल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाएगा, लाइबल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाएगा या जिस दिन एग्जेम्प्ट टैक्सेबल हो गया, अभी तक रजिस्टर्ड नहीं था, तो रजिस्टर्ड नहीं है तो रिटर्न तो रजिस्ट-, इसको जीएसटी का क्रेडिट मिल ही नहीं सकता ना। और, अ, एग्जामिन द एलिजिबिलिटी, बस सिंपल सी बात है, आपको बस ये देखनी है कि उसको रजिस्ट्रेशन वो कब करवा रहा है, क्योंकि एग्जेम्प्ट से टैक्सेबल होने वाला रीज़न जो हम लोग पढ़ते थे ना वो रजिस्टर्ड पर्सन के लिए था कि रजिस्टर्ड पर्सन पहले एग्जेम्प्ट था वो टैक्सेबल हो गया, गुड, वहाँ पर प्रॉब्लम है, वहाँ पर हमने वो वाला सिचुएशन देखनी। ये तो रजिस्टर्ड ही नहीं है, तो ये अनरजिस्टर्ड से रजिस्टर्ड वाला केस देखेंगे। इसमें क्या देखेंगे, अनरजिस्टर्ड से रजिस्टर्ड वाला। समझ में आ गई बात? तो अनरजिस्टर्ड से रजिस्टर्ड वाले केस में आप लोग ये देखोगे कि लाइबल होने के विद इन 30 डेज रजिस्ट्रेशन करा लेनी चाहिए, आपको ये रूल लिखना होगा, लाइबल होने के विद इन 30 डेज रजिस्ट्रेशन करवा लेनी चाहिए। और अगर आपने करवा ली तो जिस डेट पर आप लाइबल हुए थे उस डेट से एक दिन पहले जो भी आपके पास input, input, uh, work in progress, finish goods पड़े होंगे, uh, आपको उन सब चीज़ों का क्रेडिट मिल जाएगा।
समझ में आ गई बात। Next is Mamta Trade Links trades in exempt goods and provide taxable services. Okay, it is registered under GST on 1st of October. The exemption available on its goods gets withdrawn. Again, अब ये पहले से ये बात कर दी कि ये एग्जेम्प्ट गुड्स सप्लाई करता है और टैक्सेबल सर्विसेज प्रोवाइड करता है, रजिस्टर्ड है। अब ये वाला केस 13 वाले केस से थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि ये ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पर आप जब एग्जेम्पशन से टैक्सेबल में आ गए हो तो उस केस में जिस डेट पे एग्जेम्पशन से टैक्सेबल गए हो उससे एक दिन पहले जो भी आपके पास, यानी थर्टीएथ सितंबर को जो भी आपके पास इनपुट्स, इनपुट, uh, कैपिटल गुड्स नहीं, हाँ कैपिटल गुड्स और, uh, आपके पास इन, uh, inputs contain in semi finish goods या फिनिश गुड्स, ठीक है, जो भी पड़े हुए हैं उन पर जो भी जीएसटी आपने पे किया हुआ है उसका आपको क्रेडिट मिल जाएगा। समझ में आया ना ये क्वेश्चन अलग अलग। 15, Harshgeet private limited, a registered supplier, is engaged in the manufacture of taxable goods. The company provides the following information pertaining to purchase made oblique services availed by it during the month of July. तो आपको ये डिटेल्स दी हुई हैं दोस्तों, ठीक है। Raw material to be received in the month of September 2.5 lakh रुपए, membership of a club availed by employees working in a factory 145, inputs to be received in 5 lots out of which third lot was received during the month 80. आपको बताना आईटीसी किसका मिलेगा। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार ये तो। Raw material to be receive in September, raw material अभी तक मिला ही नहीं, क्रेडिट मिलेगा ही नहीं, है ना। Membership of a club availed for employees नहीं मिलेगा, club membership of club is blocked credit. Inputs to be receive in 5 lots, third lot मिला है, नहीं मिलेगा credit. Trucks to be use for transportation raw material मिल जाएगा credit. Capital goods out of 3 times invoice for the 2 items is missing, तो 1.5 लाख रुपए की and GST paid on those item is 80,000। तो दो आइटम्स के जो इनवॉइसेज हैं उसका इनवॉइस मिल नहीं रहे हैं, बाकी 70,000 का मिल रहा है, तो 70,000 का क्रेडिट आप इसमें ले लोगे, तो आंसर होगा 1,10,000। सिंपल है ना, मुश्किल है? आपको बस रीजन देने होंगे कि क्रेडिट क्यों नहीं मिलेगा और किस किस चीज़ का नहीं मिल रहा ना, आपको उसका रीजन देना है बस, साथ साथ आपको उसका रीजन देना है। Exactly. Question number 16, Jamku limited, a registered person is engaged in the business of spices. It provides the following details in relation to GST paid on inward supplies procured by it during the month of October. Raw spices purchased, raw spices sold to the customers 50,000. आपको बताना क्या है, आपको बताना है कि कितना आईटीसी मिलेगा, ठीक है। Determine amount of ITC. Okay, raw spices purchase, raw spices sold to the customers 50,000, इसका क्रेडिट मिल जाएगा। Raw spices use for personal use, इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। Electric machinery purchase for being in manufacturing process मिल जाएगा। Motor vehicle use for transportation of employee नहीं मिलेगा, ineligible. Payment made to contractor for construction of a staff quarter, construction of staff quarter यानी अपने ऑफिस के लिए काम करवा रहे हो ना, ये कॉन्ट्रैक्टर को तो नहीं मिलेगा, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट हो गया। Determine the amount of ITC available with Jamku Limited for the month of October by giving the necessary explanation for treatment of various items. Her item को आपको एक्सप्लेन करना होगा। Subject to the information given above, all the other conditions necessary for the availing ITC has been fulfilled. तो भाई आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों 50 और 25, 75, 75।
क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। तो आप लोग रीजंस के साथ आंसर देख रहे हो, मैं आपको सजेस्टेड आंसर बाद में भेज दूंगा। Deena limited, a registered supplier from Maharashtra, is engaged in manufacture of passenger autos. The company provides the following details of purchases made or services availed by it during the month of March. Purchase of iron pad, iron which is used as a raw material. Goods were received in two installment, first in March and second in April. आप कौन से मंथ में बैठे हो भाई? मार्च मंथ में बैठे हो, तो इसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। समझ में आया? गुड्स जो है आपको जो है मार्च मंथ में कुछ आए हैं और कुछ मंथ कुछ अप्रैल मंथ में आ रहे हैं, और आप मार्च मंथ में बैठे हो, तो आपको इसका मतलब है पूरा इंस्टॉलमेंट नहीं आया ना, तो आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। Purchase of accessories which were delivered directly to dealers of the company on direction of Deena Limited. Only invoice was received by Deena Limited. ठीक है, only invoice was received by Deena. Purchase of accessories which were delivered directly to the dealers of the company on direction of the Deena Limited. तो एक्सेसरीज परचेज करी थी which were direct delivered directly to dealers of the company. हम लोग मान देंगे कि आपने, ये वही वाला केस हो गया, ship to bill to ship to model, आपको बिल तो आपको मिला ना, तो इसीलिए आपको आईटीसी मिल जाएगा। Purchase of bus seating capacity 15 यानी 13 से ज़्यादा है तो एलिजिबल मोटर व्हीकल है, और transportation of employees from the residence to company and back मिल जाएगा, ठीक है ना। General insurance taken on a car used for by executive of the company for official purpose, इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं यार, बस रूल्स पता होंगे जो हम लोगों ने पढ़े हैं, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, मैं देख लेता हूँ कितने और क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से 18, 19, 20, तीन क्वेश्चन रह गए। चलो, Comfortable Private Limited is registered under GST in the state of Odisha. It is engaged in the business of manufacturing of iron and steel products. It has received IT engineering services from Hi-Fi Infotech Private Limited for 11 lakh, excluding GST at the rate of 18% on 28th October. Invoice for the services rendered was issued on 5th of November. Comfortable Private Limited made part payment of 420. तो हुआ क्या है, Comfortable Private Limited registered है जीएसटी में। It is engaged in the business of manufacturing of iron and steel product. It has received IT engineering services. कुछ उसने इंजीनियरिंग सर्विस ली 11 लाख रुपए की, जिसपे आईजीएसटी जीएसटी 18% लगना है। Invoice for the services was rendered on fifth of November. Invoice बनाया गया है 5 नवंबर को और सर्विसेज मिल गई थी उसको कब, 28 अक्टूबर को। Okay, within 30 days invoice raise कर भी दिया। लो जी, Comfortable Private Limited made a part payment of 420 on thirtieth November. Comfortable Private Limited ने पार्ट पेमेंट 30 नवंबर को कर दी है। Okay, being unhappy with the service provided by Hi-Fi Infotech Private Limited, it did not make the balance payment. Deficiency in services in service rendered was made good by Hi-Fi Infotech by 15th of April. तो जो सर्विस में कमी रह गई थी वो सर्विस की वजह से पैसे नहीं मिले पूरे, ठीक है। तो 11 लाख प्लस जीएसटी मिलना था, जबकि पार्ट पेमेंट 420 ही मिला, ठीक है। और 420 मिलने के बाद जो बाकी का पैसा है वो अभी तक नहीं मिला। तो यहाँ पर बाकी का पैसा उसको कब मिला होगा, 15 अप्रैल को मिला होगा, क्योंकि उसने सब कुछ ठीक कर दिया 15 अप्रैल तक। Comfortable Private Limited made the balance payment of 6 July of next year, मतलब 6 जुलाई को पे किया। Examine the availability of ITC with Comfortable Private Limited in respect of IT engineering services received by it from Hi-Fi Infotech. Now देखो, एक चीज़ तो कंफर्म है, इस क्वेश्चन में बात हो रही है 180 डेज वाले क्लॉज की, ध्यान से देखना। 11 लाख रुपए की आपने सर्विस दी, आपने क्रेडिट लेना था, आपने क्रेडिट ले भी लिया होगा। दिक्कत क्रेडिट लेने की है नहीं, क्योंकि क्रेडिट लेने की जो कंडीशंस हैं वो पूरी हो रही हैं। क्या कंडीशंस होंगी क्रेडिट लेने की? इनवॉइस आपके पास है, जी हाँ बिल्कुल है। नंबर दो, आपके पास इनवॉइस है, आपके पास आ, क्या कहते हैं क्रेडिट लेने के लिए आ, सब आ, मतलब गुड्स भी सर्विसेज भी रिसीव हो गई हैं, ओके सर सर्विसेज रिसीव हो गई हैं। नंबर तीन, आपको आपने पेमेंट जो है सप्लायर ने पेमेंट दे दी होगी गवर्नमेंट को, बिल्कुल सही बात है। चौथा पॉइंट कि रिटर्न भर दी होगी। देखो ये चारों कंडीशंस पूरी होती हैं तो क्रेडिट मिलना चाहिए ना, तो क्रेडिट तो मिल गया होगा पूरे 11 लाख रुपए पर जीएसटी का, यानी 11 लाख रुपए के ऊपर 18% का पूरा जीएसटी एक लाख नब्बे हज़ार, इस पूरे अमाउंट का आपको जीएसटी का क्रेडिट मिल गया होगा, one lakh sorry ninety eight thousand, one ninety eight का क्रेडिट आपको पूरा मिल गया। अब हुआ क्या, आपको एक बात का ध्यान देना है, ये जो one lakh ninety eight thousand है इसका क्रेडिट मिलने के बाद आपको सिर्फ इस बात का ध्यान देना है कि क्या आपने 180 डेज के अंदर अंदर पेमेंट कर दी पूरी। अभी उसने पूरी पेमेंट नहीं करी। अब देखो from the date of invoice, invoice date है 5 नवंबर। अब 5 नवंबर से लेकर कब हुई है अगली पेमेंट, देखो 6 जुलाई को हुई है। कब हुई है अगली पेमेंट? 6 जुलाई। किस डेट पर उसने ठीक कर दी वो मैटर नहीं करता, कौन सी डेट पे जाके इनवॉइस ठीक हो रहा है, 6 जुलाई को। तो 5 नवंबर से 5 दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, 5 मई को लास्ट कितना देर तक वेट करनी थी, 5 मई, यानी अगले साल के मई मंथ 5 तारीख को लास्ट तारीख है वो, जिसके बाद आपको क्रेडिट जो है वो रिवर्स करना पड़ेगा। ठीक है, क्रेडिट आपको रिवर्स करना पड़ेगा। कितनी पेमेंट का क्रेडिट रिवर्स करना पड़ेगा ये भी सुन लो। 11 लाख रुपए के हिसाब से उसमें से चार बीस की तो पेमेंट आ गई है ना, ठीक है, चार बीस की पेमेंट आ गई है ना। अगर ग्यारह लाख, ग्यारह लाख रुपए की पेमेंट है उसमें से चार बीस की पेमेंट आ चुकी है, ऑब्वियसली इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी बात करते हैं, चार बीस इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी है, ठीक है, मतलब हम ये मान के चलते हैं ग्यारह प्लस वन नाइन्टी एट total कितना हो गया, ट्वेल्व लाख नाइन्टी एट, और इसमें से फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड की आपने पेमेंट कर दी, ठीक है, जो बच गया यानी माइनस फोर पॉइंट टू जीरो, तो जो बच गया एट लाख सेवेंटी एट जो इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी है ये वाला, इस अमाउंट का जो जीएसटी है ना, इसके अंदर जो जीएसटी है उसका क्रेडिट आपको रिवर्स करना पड़ेगा, उसका क्रेडिट आपको रिवर्स करना पड़ेगा from the date of availing the credit, यानी कौन सी डेट से क्रेडिट आपने, और क्रेडिट जब भी लिया आपने 5 नवंबर के अगर इनवॉइस इशू किया तो आपने अगले साल दिसंबर मंथ में क्रेडिट ले लिया होगा, ठीक है, दिसंबर मंथ में क्रेडिट ले लिया होगा, दिसंबर मंथ से आपके ऊपर इंटरेस्ट लगना स्टार्ट हो जाएगा। समझ में आ गई बात? और 6 जुलाई तक तब तक लगता रहेगा जब तक आप बैलेंस पेमेंट करते नहीं हो।
तो ये बात का आपको ध्यान रखना है और यही बात आपको यहाँ मेंशन करनी है। सजेस्टेड आंसर तो मैं दे ही रहा हूँ, समझ में आ गई बात। Question number 19, Messrs Diwan and Sons of New Delhi has placed an order of 250 kgs of the plastic granules at 50 per kg, exclusive of GST, on Messrs Karim and Brothers of Noida, UP Karim, UP, of Noida, UP. Messrs Karim and Brothers has agreed to deliver the goods at warehouse of Messrs Diwan and Sons at New Delhi. While the order was getting packed at the factory of Messrs Karim and Brothers, Messrs Diwan and Sons got an order from Shubhkan, Shubhkamna Sales of Hapur, UP for 250 kg of plastic granules at 60 per kg, exclusive of GST. In order to save on transportation cost, Messrs. Diwan and Sons ask Messrs. Karim and Brothers to directly deliver the plastic granules to Shubhkamna Sales as delivered the plastic granules at godown of Shubhkamna Sales at Hapur. Examine the availability of ITC with Messrs. Diwan and Sons. क्या दिक्कत है यार, ये है again bill to ship to model. Bill to ship to, bill to ship to model क्या कहता है, जिसके लिए बिल बनाया गया उसको आईटीसी पूरा मिल जाएगा, चाहे आपने शिपिंग कहीं और कर दी है, तो यहाँ पे पूरा आईटीसी मिल जाएगा। समझ में आ गई बात? Bill to ship to model explain करना है दोस्तों यहाँ पर बस। Question number 20, Paritosh and company supplier of goods pays GST under regular scheme. It has the following outward taxable supplies in tax period. ठीक है, इंट्रा स्टेट सप्लाई आपको दिया है 10 लाख, इंटर स्टेट सप्लाई दिया है 8 lakh. Okay, it has follow following purchases, तो ये परचेजेस भी दी हुई हैं आपको, क्रेडिट uh, की डिटेल्स दी हुई हैं 57, 60 और 140। मैं इसको रफ में कर रहा हूँ, 57, 60 और 140। ये बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन है जैसे अभी मैंने करके दिखाया आपको। सी जी एस टी दिया है, ये एस जी एस टी दिया है और ये क्या दिया है, आई जी एस टी दिया है। ठीक है, अब आपके पास ये इन्फॉर्मेशन दी हुई है और इसके अलावा आपने कुछ और परचेजेस भी किए हैं 3 लाख रुपए के। 3 लाख का है इंट्रा परचेज, 3 लाख का जो इंट्रा परचेज है इसके ऊपर 9%, सत्ताईस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, ठीक है। और इसके अलावा आपने दो ढाई लाख की एक और इंटर परचेज किया है, ढाई लाख का 18% विच इज़ 45,000। तो ये आपके पास क्रेडिट डिटेल्स हैं भाई, 57, 64, 74, 84,000 और ये हो गया 87,000 और ये हो गया 185। ठीक है, और बी पार्ट अगर हम आउटपुट टैक्स की बात करें तो आउटपुट टैक्स में इंट्रा स्टेट सप्लाई 10 लाख रुपए का इंट्रा स्टेट सप्लाई जो था वो 9 और 9 नब्बे हज़ार रुपये के हिसाब से, नब्बे हज़ार सी जी एस टी, नब्बे हज़ार एस जी एस टी, ये हमारा आउटपुट टैक्स हो गया। ठीक है, और जब हम बात करते हैं आई जी एस टी की तो इंटर स्टेट पर सप्लाई है 8 लाख रुपए का, उसका 18%, 8 लाख रुपीज़ इसका 18% जो कि हो गया 144।
ठीक है, अब आपको पता है कौन सा क्रेडिट किसके साथ सेट ऑफ कर सकते हैं। फाइनली हम लोग सेटलमेंट की बात करेंगे। आईजीएसटी का क्रेडिट 185 पड़ा हुआ है, ये सेटलमेंट करने के बाद आपके पास अभी भी क्रेडिट पड़ा हुआ है 41 का। अब आप लोग जानते हैं कि ये तो क्रेडिट आपने ख़त्म कर दिया, ये 41 बच गया, ठीक है, ये यहाँ पे मैंने लिख दिया। अब ये जो 41 का क्रेडिट बचा हुआ है ये पहले ख़त्म करना है, ठीक है। ये पहले ख़त्म करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस 41 के क्रेडिट को आपको सीजीएसटी या एसजीएसटी में से दोनों में से किसी के साथ भी सेट ऑफ कर दो, बट कर दो, ठीक है। तो ये कर दो भाई, मैं मेरी मर्जी है, ऑप्शन मेरे पास है, तो उन्होंने बोला था, तो यहाँ पे 41,000 के क्रेडिट को मैं एसजीएसटी के साथ ख़त्म कर देता हूँ, ठीक है। ख़त्म करने पर 90 माइनस 41 यहाँ पर बचेगा सिर्फ और सिर्फ 49, ठीक है। अब ये 49 बचना है, आ, या फिर मैं ऐसा भी सोच सकता था, सॉरी मैं ऐसा भी सोच सकता था, ऐसा कर लेता हूँ, सॉरी मैं 41 पूरा नहीं हटाता यहाँ से, 41 यहाँ से तो पूरा हटा देता हूँ, बट मैं यहाँ पर जो सेटलमेंट करता हूँ ना, क्योंकि यहाँ पर छः बच जाएगा, छः बच जाएगा ना, तो एक काम करते हैं ना, छः हज़ार यहाँ से एडजस्ट कर देते हैं, ठीक है, दिमाग लगा के छः हज़ार यहाँ एडजस्ट कर देते हैं, कितना बचा 84, और बाकी का यहाँ से हटा देते हैं 35, 90 माइनस थर्टी फाइव, तो यहाँ बचेगा 55। समझ में आ गया ना लॉजिक, मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, I hope समझ में आ गया होगा। 55 अब 87 में से एडजस्ट कर दो, बच गया 32 का क्रेडिट, 32 का क्या बच गया एसजीएसटी का क्रेडिट, और 85,000 जीरो। ये अल्टीमेटली ये ऑप्शन आपको यही लेना चाहिए, मतलब क्योंकि आप नहीं चाहते हो ना आपके पास बेफालतू की लाइबिलिटीज पड़ी रहे, क्योंकि अदरवाइज ये यहाँ पर लाइबिलिटी रह जाती क्रेडिट के बावजूद, और क्योंकि ये वाला क्रेडिट तो आप सेट ऑफ कर नहीं सकते हो ना सीजीएसटी के साथ। समझ में आ गई ना बात। तो ये है हमारा chapter number 6। So everyone, आज के लिए हम लोग इतना ही कर रहे हैं। चैप्टर नंबर 6 कर दिया है खात्मा, और आप लोगों को रिवाइज करना है एक बारी 16, 17 और 18 का सेक्शन, और अच्छे से पढ़ना, ठीक है जी। Thank you बच्चों, बाय बाय।